हमारी सर्कार के एक बहुत बड़े दिभाद में थोड़े दिए पहले एक सर्विक्षन किया है इंडियन स्क्राटिस्टिकल विपार्थ में इस संस्था की तरफ से भारत सरकार की संस्था है इन्होंने एक सर्वेक्षन किया है और वो सर्वेक्षन में उन्होंने जानकारी दी है कि 110 करोर लोगों की भारत में मात्र 33 करोर लोग ऐसे हैं जो चिपिट्सा की सुविधा ले सकते हैं मात्र 33 करोर इसको दूसरे सर्वे शब्दों में मैं कहूं, तो भारत में सिर्फ एतीस करोर नागरिक ऐसे हैं जो चित्सा करा सकते हैं। वो चाहे खjलोपेथी की हूँ, होंगयोपेर्थी की हूँ आयोवेथी की हूँ, बायोक्यमिक हूँ, नेचरोपेथी की हो, योग या प्राणायाऊ की हो या मेहमेंट खरिश्मी की हो जिनको वैकन पेशनित्सा पद्द्द के दिनुकेश्जाना जाना है। मारत में 33 करोर लोग भारत में ऐसे हैं जिनके पास इतने पैसे हैं कि वो अपनी उच्छा के बागतर से चिकित्सा ले सकते हैं इसका मतलब यह हुआ कि 70 करोर नागरिक ऐसे हैं इस देशन जिनके पास चिकित्सा की सुविधा उपलत नहीं वो जो 77 करोर नागरिक हैं वो या तो किसी ओज़ा के पास जाते हैं या तो कोई दुनिया के पास जाते हैं या तो कोई फ़किर के पास जाते हैं, या किसी महात्मा स्वाजू संक्र के पास जाते हैं और जो भी उनकों मिलता है, उसी को सहरशु शिक्वित्सा मानकर्व स्विकार कर दे .... इसमें दुश्परणाम भी होते हैं, कुछ कभी-कभी अच्छे परiniam मिल आ जाते हैं उस परiniam यह होते हैं कि कई बार हजारों नहीं लाखों की संख्ष्टा में मौते हो जाते हैं कुछ कभी-कभी अच्छे परिणाम भी नृध जाते हैं तो इपहुचा हुआ पिर फटीर है, सादव महत्मा है जिसको ग्यान है, तो वो कभी उनको ठीट भी कर देते हैं, लेकिन 77 करोर नागरिकों का जो जीवन है, वो सरकार की जानकारी के अपसाथ बिना चिकित्सा के चलता है, मातर 33 करोर नागरिक भी हैं जो चिकित्सा ले पाते हैं, ये जो 33 करोर नागरिक हैं, इनके बारे में एक स बुरी हिमारी डाइविटीज है और इस डाइविटीज के कारण उनकी जिंदकी बहुत दुख में है आप सबी जानते हैं कि डाइविटीज एक ऐसा रोग है जिसको Mother Nessies कहा जाता है या कभी-कभी इसको Silent Filler कहते हैं ये डाइविटीज ऐसा होता है कि किसी को मारेगा तो ने साथ अब ये जुर्विटा हुई और बिल्ली से जम्मू जा रहा था मेरे इक दोस्त मेरे ही साथ के सम्यान में काम करता हुआ वह ही मेरे साथ जा रहा था मेली तो बध थी प्रेम में वो नीचे थी उसकी उपर थी राध को बिली स्टेशन पर हम सब सू गए वो उपर पर नीचे सो गया, सबेले जब प्रेल जम्मू पहुंची, तो मैंने उसको जग्योड के जलाया, तो जला नहीं, और मैंने जब थोड़ा हिला तो पूरा शरील उसका लीचे गिर गया, तब मुझे पकाचला कि वो मर गया, रात में ही उसकी लग्तिव हो गया, जम्मू मेडि को मैंने का, डॉक्टर साब मैं तो इसके नीचे की बर्थ पे सोया हुआ था, तो अनुने का कि ये जो भाई है, इसको डाइबिटीस पा, और डाइबिटीस के किसी प्रिशन को कितना भी सीवियर हर्पे कहता है, वो बोल भी नहीं सकता, बता भी नहीं सकता, क्योंकि उसका सेंसेशन खतम हो जाता है, डाइबिटीस ऐसी बीमारी है, ये पाँच करोड भारत मासियों को हो गई है, दीरे दीरे संख्या लगाता बढ़ती ही जा रही है, इसी तरह से भारत में लगब साड़े तीन से चार करोड लोग ऐसे हैं, जिनको जॉइंक स्पे रहता है हमेशा गुटे में दर्द है, कमर में दर्द है, कंदे में दर्द है, आप उसको अर्थराइटिस कहिए या संदी बात कहिए, सारे तीन से चार करोड लोगों को ये पत्लिक है भारत सरकार गोलती है, कि लगब भारत में चार करोड पच्छीस लाग लोग ऐसे हैं, जिनको पेखी अनिक अनिक विमारिया हैं, जैसे कबजियत है, कॉस्टिवेशन है, जैसे मूर गयार है, बवासीर है, भगंदर है, हैमरोइट से, पाइल से, ऐसे गोग हैं फिर सरकार गोलती है, कि लगब भारत में 3-3,5 करोड लोग हैं, जो इस वो दमा हैं, अस्थमा हैं, और दमा अस्थमा के साथ टीवी जोड़ दी जाए, तो ये 10 करोड की संध्या हो जाती है, तो मैंने देख लिया, कि 33 करोड लोग के इलाज कराते हैं इस देश में, वो अबरिक एक वर्ष में चिकित्सा पर कुल मिलातर, कुल मिलातर सारे 4,5 करोड रुपए खर्च करते हैं, इसमें 3 खर्चे शामिल हैं, डॉक्टर को दी नहीं फीस, खरीदी नहीं दवाएं, और अगर जनूरत पढ़ने पर हुआ ओपरेशन तो ओपरेशन का खर्च, ओपर को दी नहीं फीस, ये तीनों मिलाकर सारे 4,5 करोड रुपए पैखता हैं, अब सारे 4,5 करोड रुपए की जो रगदम हैं, वो छोटी मोटी नहीं है, अगर आप इसको कैल्कुलेटर में लिखो तो कैल्कुलेटर फेल हो जाए, कारण ये है कि कैल्कुलेटर में 12 अंग पा और ये साड़े 4,5 करोड लिखने में 14 अंग लगदे, पैटालीस लिखना, फिर उसके आगे 12 शून में लिखा, शून में 002, इतनी बड़ी रकम है, छिकित्सा पर खर्च हो जाती है इस देश की, इस रकम के दो हिस्से हैं, एक तो वो जो सरकार खर्च करती है लोगों के अपने उपर, दूसरा वो जो लोग खुद खर्च करते हैं अपने उपर, आप जानते हैं कि भारत में दो तरह से सरकार चलती है, एक तेंडर की सरकार, एक राज्य की सरकार, दोनों चिकित्सा पर जो खर्च करते हैं, और लोग अपने उपर जो चिकित्सा का खर्च करते ह ये कुल मिलाकर साल का साड़े चार्वा करोन रखता है स्वास्तमंत्राजर को अगर पूछा जाए कि ये साड़े चार्वा करोन का खर्च होने के बाद क्या गारेंटी है सब ठीक हो जाएंगे करते कोई गारेंटी नहीं क्योंकि ये सालों साल से इसी तरह से चल रहा है खर्चा कम नहीं हो रहा है बढ़ता भी जा रहा है ये एक गभी बाग्या हम चिकिकसा पर खर्च बढ़ाते जाएं होस्पितलों की संख्या बढ़ रही है रप्तलों की संख्या बढ़ रही है दवाओं की संख्या भी बढ़ रही है लेकिन सुख नहीं बढ़ रहा है सुख की जो परिभाषा है भायकी वो ये कि जो संपूर निरोगी है वो सुखी है जिसका जीवन निरामय है वो सुखी है तो संबूर निरोगी लोगों की संख्या इस देश में लगाता घड़ रही है सुख बढ़ नहीं रहा है बीमारिया जरूर बढ़ रही कई बार ऐसे ऐसे नाम सुनाई गेते हैं बीमारियों के तो दिमार चक्कर खा जा चिकन गुनिया अभी थोड़े दिन कहीं रोग आ गया करोरो लोग परिशान हो गया करोरो डॉक्तर भी परिशान हो गया शोकि उनको भी ये लोग से जैसे थोड़ी पर बाद वस्पिटलाइज होना पड़ और अभी तक मैं भारत में घुमता हूँ चिकन गुनिया गए हुए छे महिने हो गए ये लोगों का दर दबने कर नहीं गया चिकन गुनिया का उपने अभी भी दुख रहे हैं कमर अभी भी दुख रहे हैं कंदे में अभी भी दर भी ये समस्या हमारी देश में है और ये समस्या भारत में हैं ऐसा नहीं है, दुनिया के सभी देशों में हैं। आपको ऐसा लगता है कि अमेरिका और यूरोप में बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, तो क्या वहाँ सब लोग सुखी हैं, वहाँ भी नहीं। अमेरिका और यूरोप में भी बीमारों की संख्या एकनी जादा है, कि वहाँ की दवा कंपनियां और डॉक्टर बोलते हैं कि इनका स्वास्त का इलाज कर पाना असंबल जैसा देखने लगा है। यूरोप में भी बोई हाल है। यूरोप और अमेरिका की सरकारें की बोलती हैं कि उनका सबसे जादा टैक्स दवा गेचने वादी कंपनियों से पिसुख सेना वहां कुछ बिता है तो दमाई Latin a Act सबसे जदादी पारी क्राइव नई है तो बीमार लोक सबसे जाध़ा है कि आपको एक बाद मयाती होगी कि यह देश को बहुत सुखी है क्योंकि बहुत पैसा है मैं आपको यह बतानी आया हूँ कि पैसे से सुख नहीं खरीदा जा सकता दुनिया में प्रफ्य व्यक्षी सबसे ज़्यादा जिसके पास पैसा है वो देश का नाम है सुज़रलेंग दूसरे नमबर पर देश है देरिमार्ड तीसरे नमबर पर है स्वीडन इन तीनों ही देशों में मनो रोगियों की संख्या दुनिया में सबसे ज़ादा है मनो रोगियों मानसिक रोगों के जो मरीज है वो सबसे ज़ादा सुज़रलेंग में है बेलमार्ड में है नौर्डन में है और स्वीडन में है जबकि सबसे ज़्यादा सुविधाएं इनी चार देशों में हैं कभी आप बेजमार्क, नौर्वे, सुदिन जैसे देशों में प्रवास करें तो आपको लगेगा बाहर से देखकर कि सब स्वर्व तो दुनिया का यहीं पर है इतनी अच्छी सबक़े हैं वहां पर कि कहीं केलो मीटर केलो मीटर आप चले जाएंगे, सबसे का केलो मीटर चले जाई आएं कि इस देश की सवकों पर एक खड़ा भी नहीं है। कि इसके पास दो से कम गाड़ियां है। स्वास्त मिल जाए ये जरूरी नहीं होता है। सुरिधाएं बहुत हो सकती हैं लेकिन आप सुखी हैं ये बिकुल नहीं है। दुनिया में सबसे जादा टेलिफोन, प्रति व्यक्ति फिन्लेंड में हैं। छोटा सा देश है फिन्लेंड लेकिन सबसे जादा मस्तिष्क के कहनी सर उसी देश है। तो ये मैं बातें आपको सिर्ज ध्यान में लाने के लिए कह रहा हूँ कि स्वास्थ का सुरिधाओं से कोई संबंद नहीं है। हो सकता है आपके भर में बहुत सुरिधाएं हों लेकिन रात को नी भी नहीं आती हो। गंडों गंडों नहीं आती हो। चार-चार गोईयां खाने के बाद भी नहीं आती हो। ऐसे बहुत में उनको मैंने देखाए। हजारों करोड़ की संब्त्र के मागे हैं लेकिन दो घंडे की नीद के लिए तरसते हैं कि उनको नीद आ जाया। कभी में मैं उनके घर में जाता हूं जाए अगरी को एसा फोर्मुला बता दो कि ह mustache तो मैं उनसे कहता हूं इसा कोई फोर्मुला निया अंगा ऐसी स्थिकी हमारे देश में हैं दुनिया के सभी देशों में है इस इस्तिवी वो ठीप होना चाहिए इस द्रश्टी से मैं बहुत दिन से सोचता है अगा कैसे ठीप हो यह अपने देश में और दूसरे देशों में तो मैंने देखा, सुना, पढ़ा उस पर से मैंने सोचना शुरू किया कि इसको ठीप कैसे किया जा अपने ही भारत देश में के 30 करोड़ जो चिकितसा ले सकते हैं वो गंधीर बीमार है और 77 करोड़ जो नहीं ले सकते हैं उनकी तो बागी क्या है इन लोगों को कैसे चीप कर सकते हैं तो एक बाद मैंने सोचना शुरू किया शायद होस्टिकल की संखा बढ़े डॉक्तर जादा हो जाएं तो ये चीप हो जाएंगे लेकिन मैंने एक दिन हिसाब जोड़ा कि भारत में 20 लाख डॉक्तर हैं जो रजिस्टर्ड हैं 10 लाख डॉक्तर हैं जो अन्रजिस्टर्ड हैं 30 लाख डॉक्तर इस देश में काम कर रहे हैं फिर भी भाईजों की संध्या बढ़ गई है, कोई कारणी ने ने कि ये एक करोड हो जाए तो बरीज कम हो जाए। हमारे देश में 1947 में जब आजादी आई थी, तो 70 करोड रुपए साल की दवाएं इस देश में बनती थी, आज इस देश में 70,000 करोड रुपए साल की दवाएं बनती हैं, फिर भी सुख नहीं मिल रहा है, बीमारियां कम नहीं हो रहे हैं। तो बीमारियों को कम करना है और सुखी होना है, तो शायद इसका कोई अलग रास्ता है। ये सोचकर मैंने पढ़ना, लिखना, अभ्यास करना शुरू किया तो समझ में आया, कि बीमारियों का जो संबंद है, वो सीधा सीधा, जीवन शेली से हैं, खान पान से हैं, आचरम विवार से हैं। अपने वातावरण से जुड़ा हुआ है तो मैंने इस ग्रश्ची से देखना शुरू किया कि हमारे भारत में रहने वाले लोगों के बारे में मैं ये सोचू कि इतनी बीमारिया क्यों हो रही है तो पता चला कि हमारी जो प्रकरती है हमारा जो वातावरण है हमारा जो परिया हो गई है нам दूबएं हमारी प्रकर टी हमारा परियावन बातार्द बातारां कैसा है भारत दुनिया का कने अदूत देश को है मैं एjedर रवारत दूटत, 13 को मैं दुनिया में लगब 13 को प्रवास पिया उन उन सब को देखने के बाद में यह कह रहा हूं कि भारत दुनिया में अद्वुत देश है और हम करी बार करते हैं भारत महान देश है तो इसकी सच में कुछ महानता है जो दूसरे देशों में नहीं है आप बोलेंगे उधारण के लिए मैं एक उधारण देता हूँ दुनिया में ये अकेला देश भारत है जहां पर 16 तरह के मौसम है अगर तक्रीकी शब्द में कहूँ तो 16 क्लाइमेटि जो इसे निस देश जो किसी दूसरी देश में है 16 एक और छो एक साथ एक ही देख यूरोप में आप घूंबने जाईए अमेरिका में जाईए कनाडा में जाईए तो ज्यादा से ज्यादा दो क्लाइमेटि जो इसे वहाँ पर एक ठंड वाला और एक भयंकर ठंड वाला दो इक लाइमेटि जो अगस ठंड वाला माने तापन होगा 4,5 डिवरी और भयानकर ठंड वाला तापन होगा माइनस 25, माइनस 30 पूरे यूरोप में और अमेरिका में यही हाल है अफरीका में चले जाए तो अफरीका में भी दो इक्लाइमेट जोन्स हैं एक गर्मी वाला और एक भयलकर गर्मी वाला लेटिन अमेरिका में चले जाएंगे तो लेटिन अमेरिका में भी दो क्लाइमेटिक जोन्स हैं एक तो बारिश वाला और एक भयलकर बारिश वाला अगर आप ग्राजी जैसे देश में चले जाएंगे तो आप हैरान हो जाएंगे, साल में आठ महीले बारिश होती ही रहती है, आठ महीले, सूरज निकलता ही रहेंगे, धुआ धार, मुर्सला धार बारिश बिलकी है, आठ महीले, और ब्राजीन जैसे देशों का इतना बुरा हार्ग है, कि कपड़ा सुखाना हो, तो धोले के बार 15 गिन, 20 दिन लग जाते नाराम से, सुखने, कई बार washing machine फेल हो जाते हैं, इतनी humidity होती है, तो लेटिन अमेरिका में दो climate zones हैं, बारिश और भहिंकर बारिश, योरोप और अमेरिका में दो climate zones हैं, ठंड और भहिंकर ठंड, अफ्रीका में दो climate zones हैं, गर्मी और भहिंकर गर्मी, भारत में 16 climate zones हैं, इसी देख में हैं, कहीं रहे हैं? आप तुम्हें, थोड़े से उधारें से समझावा, अगर आपको भारत में अफ्रीका देखना है इसी भारत में अफ्रीका देखना है तो राजिस्थान आजाईए देख लीज़े अफ्रीका में आप जानते हैं भयंकर रेटिस्थानी इलाखे आपको भारत में रेटिस्थान देखना है रेटिस्थानी घर में देखनी है जो ज ब्राजील वाला क्लाइमिटिक जोन्स देखना हो, भहिंकर बारिश और नुसला धार बारिश तो चेरा पुझी आजए, करनाटक में आजए, मल्ना ने नी आजए, तो आपको ब्राजील दिखाई देखना हो, अगर इस देश में आपको ठंड और भहिंकर ठंड देखनी हो, तो हिमाचन प्रुदेश आजएए, जमू काश्मीर आजएए, उत्तरांचल आजएए, आपको स्वीडन और बेंमार की नज़र आजएए, अगर ऑस्ट्रेलिया का दलदल इलाका देखना हो, कीचरवाला, तो इसी देश में बिहार आजएए, बंगाल आजएए, खूब की इसी देश में, और ये क्लाइमें जो सबके सब एक साथ भारत में हैं, इसका कारण क्या है, मैंने बहुत दूनने की कोशिश की तो पता चला, कि दुनिया में भारत एक ऐसा अगुद देश है, जहां सूर्य भगवाल की सबसे बड़ी क्रपा है, इस देश में, सान में, दो चार दिनों को छोड़ कर, कोई भी दिन ऐसा नहीं आता, जो संदे ना हो, S-U-N-D-A-Y Sunday मनी सूरी का दिन Sunday मनी छुकती नहीं Sunday मनी सूरी का दिन भारत में साल में 365 दिनों में से 5,000 दिनों को छोड़ Mia जाए तो एक भी दिन ऐसा नहीं है जो Sunday ना हो और Europe और America में 365 दिनों में से पंद्रे बीस दिनों को छोड़ दिया जाए तो एक भी दिन ऐसा नहीं को संडे हो वहाँ सूरी का प्रकाशी नहीं अमरीका यूरोप में तो आठ महीने सूरज का दर्शन नहीं होता इतनी ठंद और गर्फ का इलाका है सूरज ही नहीं निकल नहीं सूरी दिखाई नहीं देता और इन देशों में कभी गलती से सूरी लिकन आया तो वो लोग पागल हो जाती और इतने पागल हो जाती कि कपड़ उतार के फिर देते एककम नंग धड़न समुद्र के किनारे लोगना शुरू कर देते तो कि सूरी का प्रकाश चाहिए उससे ही विटैमिन भी लिलता और अगर उनको अपने देश में ना मिले तो वो पागलों की तरह से भारत में भादबाद के आते हैं और सब कपड़े उतार उतार के यहां के समुद्र दितकों पर लोग लगाते रहते हैं आपको लगता यह मूर्ख है, मूर्ख नहीं है उनको सूरी का प्रकाश नहीं मिलता इसलिए शर दिते हैं, तारते हैं, सब उतार की लेटा वो अश्मित अलेंफ है के वो इतने गरीब है कि उनको मिल्की नहीं है दूप वो दूप खाने के लिए जहां हі अब भारत सरकार दुनिया में अकेली सरकार है जो धूप पर टैक्स नहीं लेकिए सुर्य प्रकाश पर यहां कोई टैक्स ले मुफ़त में हैं सब को है जितना चाहो उतना मेरे हर दे लेगो, रोज रोज लेगो हजार साल से अगले हजार साल का यह अद्बुद देश है तो वो यहां आते हैं सुर्य की धूप लेने के लिए आते हैं यह हमें समझने की जरूरत है इस देश पर सुर्य भगवान की अद्बुद क्रपा है और जिस देश पर सुर्य की क्रपा हो जाए वहां सब की क्रपा आ जाते है जहां सूरी की क्रपा हो गई वहां सब की क्रपा हो जाती है क्योंकि ब्रह्मांड को चलने वाला सूरी ही है इस सूरी ब्रह्मांड की शक्ति अगर कहीं है तो सूरी में है आला आप जो सरल सरल तरीके से इसको समझवा अगर यहां सूरी है तो temperature में variation है तापमान में अंतर है और ये तापमान का अंतर ही है जो बारिश लाता है ये तापमान का ही अंतर है जो हवा चलाता है तबन होती है बारिश होती है धूलबरी आणियां होती है सुखी हवा चले दीली हवा चले ये सब तापमान के अंतरसरी होता है temperature variation और temperature variation वही होगा जहां सूर्य होगा तो सूर्य भगवान है तो इस देश में सब कुछ है हम जमीर में कुछ भी डाल दें सूर्य भगवान की किरन पड़ते ही अंकुरन निकलता है पॉधा बनता है पेड़ बनता है पेड़ बन के क्या क्या हमिल देता दुनिया के जिन देशों में सूरी नहीं है अच्छे से अच्छा बीच खेट में डाल दो कुछ नहीं होता मैं एक छोटा सा उधारण सुनाता हूँ आपको एक बर मैं जर्मनी गया था तो जर्मनी में फ्रेंक्फार्ट शहर में एक प्रोफेसर से मैं बात कर रहा था मैंने उसको पूछा कि आपके देश में गन्ना होता है गन्ना कह लगा जी नहीं होता केला होता है केला नहीं होता शुकरकल्बी होती है नहीं होती है आम होता है आम नहीं होता अनार होता है? नहीं होता फिर कहने लगा आप ये राजीवे कितनी देर पूचेंगे मैं एक ही वाकिय में कह देता हूँ कि दुनिया में जितनी मीठी वस्तुएं हैं वो हमारे देश में होती ही नहीं जितनी मीठी वस्तुएं हैं जिनम्हें प्रकरती की मिठास है वो तूरे जर्मनी में कई नंगी गोती तो फिर मैना अब खाते तो हो आम भी खाते हो, केला भी खाते हो गन्दा भी खाते हो, आता कहा से हो तेमोर लगे ये सब आपके देश सही जाला के हम खाते हो फिर मैंने पूछा अच्छा दूसरा प्रश्म का उत्तर दे दो तालग होता है तालग वो तो मीठा नहीं मेथी होती है मेथी वो तो मीठी नहीं है मुली होती है मूली वो तो मीठी नहीं तो उनने का अब एक वाक्ते में सुन लो कि जो भी पत्ते हरे हैं वो एक भी नहीं होता है पूरे जर्मनी में हरे पत्ते वाला कुछ भी नहीं होता मीठा पर कुछ होता ही नहीं हरे पत्ते वाला कुछ नहीं होता तो मैंने का भाई भूता है का है तुमारे न उनका दो चीजें होती है एक तो होता है आलू बटाटा और एक होती है त्याच ओलियो ये दो को छोड़कर कुछ होता नहीं तो हमारे पास ये दो ही है पटेटो और ओलियो इसके अलापा कुछ नहीं है तो फिर उसने मुझे होते हैं बोलते हैं बोलते हैं लिखना चुरू किया प्रिक्टन लेका यार अब नहीं लिख सकते क्योंकि भारत में 14,000 वस्तु हैं होती है ठेट में जंगर में 14,000 हर नीची वस्तु इस देश में परदा होती है जो कोई धुम्यान कल पना ने करता और ये जर्मनी का हाल है ये यورोप के सबी देशों का हाल है फ्रांस एक छोटा सा देश है जहां पंगूर हो जाता है और थोड़ी बीच्छे हो जाती है बाकि और कुछ वहाँ भी नहीं होता अमेरिका पे भी यह हाल है प्रदा चीजों के अलावा पांच भी कोई चीज उनके नहीं होती है क्यों स सूरी का प्रकाश नहीं है, अब सूरी का प्रकाश नहीं है, तो कुछ भी नहीं होगा घ्रकी में से, और सूरी का प्रकाश उनको दो धाई महीं मिलता है, उतने जो होना है वो हो जाता है, यहां पूरे साम किलता है, तो यहां सब कुछ है, क्योंकि सूरे है, वहां कुछ भी उनको सुराज की धूप में नहीं मिलती तो वो रात में क्या हिसाब प्रेंगते रहती तो कि शरीर में अगर कोई भी डीफीशेंसी आए अगर गाज सूराज की धूप क्छाते तो हुछ नकुछ तो कमी आने वाली है उस कमी की पूर्टी करने के लिए तरह तरह के इंजेक्शन्स, तरह तरह की बोलियां, तरह तरह के टानिक्स, तरह तरह के आगर उनको कहिए immunity बढ़ने वाले systems या उनकी techniques वो रातिन इसी में लगे रहते हैं जो हमें सब कुछ मुफत्न दिला हुआ है हमारे पास सूरे है सूरे का प्रकाश है उसके हिसाब से हमारा पूरा परियावरन है वातावरन है अब जहां सूरे है सूरे का प्रकाश है वैसा परियावरन वैसा वातावरन तो जीवन शेली भी हमारी उनसे अलग है जीवन शेली में हमारी अलग क्या होने का है हमारी जीवन शेली में सबसे मड़ी वहत्व की बात ये है कि बहुत निवस्थित हमें चलना है हर हिसाब से calculation के साथ क्योंकि सूरी जो है पूरे calculation से चलता है सूरी के perfect calculation से और सूरी के calculation है इसलिए दिन रात है इसलिए सर्धी दर्वी है इसलिए वरसाथ है इसलिए अन्य-ण्य-ण्य सब चीज़ है अगर ये perfect calculation सूरी के खतम हो जाएं तो शायद ये देश भी खतम हो जाए और ये विशेष्टा इस देश में रही है इसलिए भगवान को भी जनम लेना हो तो वो भारत को पसंद करते है आपने वो सुना बहुत महात्माओं के भूँ से कि मनुष्य जनम दुर्लव है और भारत में तो और भी दुर्लव है मनुष्य जीवन मिले तो ये दुर्लव है और भारत में तो और भी दुर्लव है ये बात ऐसी है कि यहां का परियावरन बातावरन बहुत अब्ध है जो दुनिया के दूसरे देशों में नहीं है तो अगर हमारा परियावरन, हमारा भातावरन इतना पर्फेक्ट है, तो हमारा जीवन भी बहुत पर्फेक्ट होगा और उस पर्फेक्शन में और यूरोप के पर्फेक्शन में थोड़ा अंतर बजा तो यहां पर बहुत सारी महताई बहने हैं आपके सुनकर ये ताजुक लगेगा कि यूरोप की कुल आबादी, पूरे यूरोप की कुल आबादी 27 करोड है इसमें 23 देश शामिल है, दो देशों को छोड़ कर सब देशों की आबादी एक दो करोड के आसपास है बिटिन और जर्मनी और सौरी फ्रांस, तीन को छोड़ दें, जिनकी आबादी पांच-छे करोड के बीच ने है बाकी कोई एक करोड, कोई पचास लाग, कोई असी लाग, कोई सब्तर लाग, कोई सबाद करोड ऐसे 23 देश है इन 27 करोड देशों में कलपना करें कि 12 करोड महिला या 13 करोड महिला और 13 करोड पुरुश, 13 करोड महिला के वूरूप में रहती हैं, किसी को भी बही से मंक्खन निकालना देना आता और ये तो मैंने बड़ी बात बोल दी है अब इससे आगे बोले जा रहा हूँ किसी को दूद से दही बनाना मिलना आप सोख सकते हैं तेरे करोड माता हैं यूरोप में वहले जानती नहीं हैं कि दूद से दही कैसे बनाए जाए उनको कभी पूछो कि आप दूद से दही बनाना जानते हैं नहीं करते हैं नहीं क्यों नहीं जानते हैं उन्होंने का ये हमारे यानने की चीज नहीं है इसको कमपनियों को जानना चाहिए तो कि कमपनियां ही दही बनाएक देते हैं करियों के काम करने आली माता थे भूस बहुया कुछ उखले, वह नहीं च्ञाम भालती है. तो वहां मेरी माताजी के हाथ के बनाए हुए खाकरे लेकर दे रहाता है। आप उसकोई गुजिरा की खाकरा सांस था? तो मैं जबी भी बिलेश जाता हूँ तो मेरी माँ को कहता हूँ खाकरा बनाए के देदा तो कि ये एक ऐसा अद्गुद पधार्त है जो ती महीं भी बिखता और मैं संपूर शाका हरी हम तो वहां के होटल में खा नहीं सकता क्योंकि वहां शाका हरी खाना मिलना बड़ा मुश्किल होता और मिलता भी है तो बहुत महिगा होता पटील बुदा में खा नहीं सकते तो मैं खाकरा लेके लिए खाकरा हम सब भी जानते हिए यह की का कैसे बनता है तो मैंने एक Hollande के प्रोफेसर को खिला दिया कि देखो ये कुछ है खाओ तो उसमें पूछा ये क्या है, वह मैंने उखाख़ा, उसका प्रमींसेशन को नहीं कर पाया, उसमें खाना शुरू किया, उसमें पूछा, सबसे तहना क्रश, कि भारत में खाख़़ा बनाने की कितनी फैक्ट्रियां हैं, तो मैंने का भीया इसकी फैक्ट्री नहीं होती है तो उसने का ये कैसे हो सकता फैक्ट्री नहीं होती है मा नहीं होती है फिर कौन बनाता है तो मैंने का मेरी मा नहीं बनाया तो वह गता इस हाईली इंपोसिबल तो मैंने का मेरी माने सब माय बनाना जाने भारत में सब माता है यह बनाना जाने घर घर में यह बनता है which is highly impossible मैंने पूछा क्यों तो उसने का इतना गोल हाथ से बनता है मशीन हो भी तो मशीन का नाम लता मैं वो इंपोर्ट करके लाओंगा भारत से और अपने घर में लगाओंगा मैंने का भाईया यह हाथ से ही बनता है तो जितने दिन पहले उसको खिलाया वो मानी नहीं पाया तो उसको मैंने कुछ घरों में भेज़ दिया जहां खाकरा बनता था वो पागल हो गया और इतना पागल हो गया कहता है कि अगला जनम मुझे भारत में ले ले लेगा यह कुछ विश्वश पाथ है हमको दही बनाना आता है दूद से दही बनाना यूरोप में बारे करो माता उंको नहीं आता अमेरिका में पंद्रे चरोड मैदा उंको यह नहीं आता लेकिन अमेरिका में किसी को नहीं आता दूद से दही कैसे बनाना जा यहीं उनको नहीं मा जूत का दही बनाते हैं, मठ्था में इसे मक्खन लिकालते हैं, मक्खन को गरब करते हैं, फिर घी बनाते हैं, जिसकी मिनीमम लाइफ सौ साल तब हो सकते हैं. बटर वाइन तो एक साल भी में दिखता, तो यह उधारन में सिर्फ इसलिए दिया, कि हमको कुछ आता है, उनको नहीं आता, क्यों? शायर उनको वो सब आए, उसकी गुझाईश नहीं है, क्योंकि ज्ञान भी वहीं होता है, जहां आधार तो हो, ज्ञान बिना आधार के कहां आधारी नहीं है, ज्ञान कहां से आए, और आये तो ठिके कहां? दुनिया में सबसे जल्दी खराब होने वाली है, अगर कोई एक बस्तू है न, सबसे जल्दी, तो वो है आम, आम, मैंगो, दुनिया के सब होर्टिकल्चरिस ये मानते हैं, कि सबसे जल्दी कुछ खराब हो है, उस आम को हिंदुस्तान की माता है, इस तरीके से व्यवस्तित करती है, कि 20-25 साल का यह आम का अचार खाया, इसी देश में खाया, किसी योरोप की माता को पूच के देख लो, बागल हो जाएगी, कि ये संबब है, ये इस देश को संबब है, मैं इक बर आंगर है, इस दो कि अचार खाया, सिर्फ आंगर प्रदेश को, पूरे भारत में आंगर प्रदेश से 30 राज्य को पतार आप्ति नो उत्वारि ग्यान, व्यवारि ग्यान उत्वादन देता है, ग्यान मन को तसलिय देता है पस हमारे इस हिंदुस्तान में घर घर में तो वहारी ज्यान है अधुद्ध है मैं इसी देश्टा ये को धारन और दूँ यूरोप में और अमेलिका में कभी भी आप जाईए मेर्का होती है लेकिन सिर्फ सविय अक्संड और उसके आसपास के राजियों का कुछ हिस्सा सोविय अक्संड में है बाफी बाहर है तो मक्का कुछी राजियों हैं सब जगे में ले, गेहू लगबक सब जगे हैं, तो गेहू होता है, और गेहू से उनको खाने के लिए जो चीज बनती है, वो एक और एक ही चीज है, जिसका लाम है दबल रोटी, पाव रोटी, वो एक ही चीज बनाना जानते हैं, और वो भी दिन अमेरिका और यूरोप चले जाए किसी बड़ी सब्सक्राइब बस देखते रहें कि क्या गाडियां जा रहे हैं और क्या गाडियां अगर आप उनका परवाज़ा फोल में देखें तो या तो उसमें गेहूं भरा हुआ होगा या तबलगोटी इसके अलामती से कोई बनाना फिर उस कानों में दुकानों पर बांट या फिर घाडियां खाली हो जाना तो फिर ले चैक कर चलता है और अम्रिका और यूरोप की सर्वाब पर 80-0 प्रकाइशल गाडियां जो चलती है वह इसी काम को यह चलती है 80% लंबे लंबे गैंग, लंबे लंबे ट्रक, गेहू बढ़ा है, या दबल रोफी पावडिय। अब उनको पूछो कि भाई, ये डबल रोफी पावड़वी जो गेहू से बनागे खाते हो, कुछ और क्यों नहीं खाते हैं, तो उनका इसका कुछ और भी बन सकता? तो उनको पता ही नहीं है कि जेहु से और क्या-क्या बन सकता है एक दिन मैंने मेरी माँ को कहा कि आप क्या-क्या बना सकती हो जेहु से वे मुझे लिस्क करा दो तो मेरी माताजी ने 33 चीजों की लिस्क बना कि जेहु से ये 33 चीजों बन सकती है इसे 33 में लिख राए, फिर परोस्ती माताजी के पास पहुंच गया, उन्होंने पंद्रे चीज़ें और जोड़ दी, फिर तीसरी परोस्ती, दस-पंद्रे घरों में गया तो लिस्ट में 300 चीज़ें आगे, खाली गेहूं से 300 चीज़ें बनती हैं इसके, गेहूं के दलिये स लेकर, और आखरी कोई चीज़ जो हो सकता है, 300, एक ही जहूं से, ये यूरोप में जाके, मैं किसी को भी बोलता हूँ दियाते हैं, राजी बाई, गप बायते हैं, एक्सिज़ेशन करते हैं, मैं ल्याख्यान देले कई बार विद्रेशों में भी जाता हूं, उन्हों को य जिद्रिगी में कभी देखा लें, सुना भी जे, सोचा भी जे, वो यहां होता है, ये सारे उधारण देले के पीछे मेंगा ये की मकसद है, कि इस देश में functional knowledge बहुत है, विभारे ज्यान बहुत है, और इस देश में विभारे ज्यान हैं, वो माताओं बहनों को बहुत है, और ये ज्यान के लिए इस देश में कोई युनिवर्सिटी नहीं है, है क्या खाकरा बनाने की कोई युनिवर्सिटी देखिये, रोटला बनाने का कोई है, कॉलेज है, यहां है, रोटली बनाने का कोई कॉलेज चलता है, धंतरी में, मैंन नहीं देखा पूरे, आम का अचा हजारों साल लाखों साल से चला अगल के मातां को हजारों लाखों साल से ज्यान चला आ रहा है तो एक बार मेरे मन में आया कि ये शुरू तो कहीं से हुआ होगा किसी ने तो शुरू किया होगा इस ज्यान को तो पता चला कि इस देश में लाखों साथ पहले या करोरों साथ पहले जब से भारत है भारत की उम्र के बारे में अलग अलग तरह की मानिताएं है कुछ लोग बोलते हैं भारत पाँच हजाल साल पुराना देश है वो लोग गिनते हैं महा भारत से कुछ लोग बोलते हैं कि भारत सब्त्रे लाक साल पुराना देश है वो गिलते हैं राम और रावर के लिव्द से कुछ लोग बोलते हैं कि भारत आठ करोर बर्श से भी जादा पुराना देश है वो गिलते हैं बगवान, महावीर, स्वामी के पीडी के सबसे पहले की ठांग कर से और फिर मैं हिसाब जोड़ता हूं कि भारत पभी से है शायर जब से सूर्य है मुझे असा है तो अब हम ये माल रहें कि ये करोड़ों साल कराना देश है ये कोई एक दो साल का देश है तो करोड़ों साल पहले का ये ज्यान चला आ रहा है राम के जमाने में भी येहू से मोटी बनने की या चावल से बहुत सारी चीज़े बनने की कहानिया मिलती है रामाइन में हैं, राम चरिक मानस में हैं, कालिदास के रगवन्षम में हैं, कम्त रामाइन में हैं और राम का साल सारे सत्रे लाग साल से पहले का है समय उस समय भी चावल से क्या क्या वेंजन बनते हैं, यहूँ से क्या वेंजन बनते हैं अचार खितने तरहे हैं, चक्टिना खितने तरहे हैं, उसका गिटेर डिस्किशा है शायर गान के पहले भी होगा शायर हमारे पहले तीर ठांग करके समय से होगा तो ये करोडों साल से पहले का फंक्शनल नौलिज है, चला आ रहा है किसी ने शुरू किया होगा तो जैन समाज में बहुत सारे सादू संतों से मैं मिलता रहता हूँ तो वो कहते हैं हाँ हमारे कुछ तीन ठांकर है इनी से ये ज्यान शुरू हुआ कुछ ऐसे तीन ठांकर हुए जिनोंने खेटी दर्ले का ज्यान दे दिया कुछ ऐसे तीन ठांकर हुए जिनोंने और तरह का ज्यान दे दिया ये ज्यान वहां से चला रहा है और इसकी किताबें तो बहुत बाद में लिखी गई हैं पहले तो ये सा मौखित था बोलना सुनना बोलना सुनना बोलना सुनना किसी ने सुना आगे बोला उसने सुना आगे बोला तुल्डी दर्टि ये ऐसे चलता था बाद में शायर इस ज्यान का classification हुआ classification माने बरगी करन कुछ एप ज्यान है एक हिस्से का है दूसरा ज्यान दूसरे हिस्से का तो माली जे हमको चिकितसा का कुछ ज्यान है, तो उसका वर्वी करम करके हमने कहा, कि ये चरक सहिता हो गई, ये शुशुप सहिता हो गई, ये बाग भटकी सहिता हो गई, ये अस्टान भिरदे हो गया, ये अस्टान संग्रे हो गया, इस तरह का चिकितसी की ज्यान एक तरह क तो ये ज्यान थोड़ा वर्विकरा होता गया वर्विकरा होते समय कोई विशनशर के लोग निकले जिनकी अथॉरिटी की इस ज्यान पर तो उनके नाम से हमने इसको याद रखना शुरू कर दे जैसे चरक रिशी बहुत बड़ी अथॉरिटी थे मेडिसिन के बारे में होचकता चरक रिशी के पहले कोई और भी बड़े रहे हैं लेकिन हमें याद नहीं आए इसी तरह सर्जरी के बारे में बहुत बड़ी अथॉरिटी थे शुष्ष्रू तो उनके नाम से हमने रख लिया और खानपान वीच बिवार आचरम में बहुत बड़ी अथारिटी के वागवट तो उनके नाम से याद रखिया याद रखने के लिए नाम जो है एक बहाना है नाम अंतिव नहीं है इसके शुच्छ अंतिव से मतलब उन्होंने ही सारा ग्यान दिया है ये नहीं कहा जा सकता उनके पहले से किसी और में भी दिया होगा उन तक आया है उन्होंने कुछ जोड़कर उसको आगे बढ़े तो ये है भारत के बहुत अब मैं आता हूँ आज के विशे के कि अगर ये वहरी ज्यान हजारों लाकों करोरो साल से इस देश में है भीट में क्या हो गया हमको बीच में हजार साल इतना बुरा समय आया इस देश में कि हम अपने ज्यान से बंचित हो गए 1000 साल वो समय क्या था 10 मी शताब्दी से लिकर और 20 मी शताब्दी कर विदेशनों के हमले हमारे उपर बहुत हो गए 1000 से ज़ादा विदेशी हमले इस देश पर हुए पिछले 1000 साल average लिकालो तो हर एक साल में विदेशी हमला और ही तो विदेशी हमले हुए तो इसमें हमारी लूट हुए हमारा धन संपत्ती इसमें चला गया और हमारे शास्त्र भी इसमें लूट लिए गया किताबों भी लूटी नहीं पुस्तकें भी लूटी नहीं तो ये लूट मारके लोग में धारण करना शुरू कर दे आज की हमारी जो पिल्डी है आप और में हम सब एक ऐसी अध्री सुरंग में खड़े हुए हैं जहां पर हमें अपने ज्ञान के बारे में जानकारी नहीं है या बहुत की कम हैं विलेश्णों में हमें कुछ सिखा दिया और बता दिया तो उसी क हम बहुत ग्यारी हो गए अब दुर्भा की हमारा यह है कि जो दिवेश्णों का ज्ञान हमने ले लिए वह ज्ञान आया है एक अलग तरह के बातावरन और परियावरन से वह बातावरन परियावरन कैसा है वह सूर्य है यह सूरी का प्रकाश ही नहीं है तो उनकी जिन्या में कुछ ऐसे देशे हैं जहाँ छे महीने की रात होती है और छे महीने का दिन होता है। अगर छे महीने की रात और छे महीने वाले दिन के देश में से कोई घ्यान आए और हमाई उन पर वो लाग लिया जाए जहां हर 24 गंटे में रात और दिन बदलते हैं तो क्या कवारा होने वाला है उस देश का। कोई एक देश है जहां पर रात बहुत लंगी होती है दिन बहुत छोटा होता है शाम के साड़े चार बज़े ही रात हो जाती है ऐसे बहुत देश होती है और यहां तो साम 6-7 बज़े तक दिन वहता है हमारा देश ऐसा है तो जिन देशों में राते लंगी होती है उनका मैं चाहता हूँ कि अलग-अलग देशों की अलग-अलग जीवन शैली होती है अलग-अलग संस्कुतियों की अलग-अलग जीवन शैली होती है अलग-अलग सब्विताओं की अलग-अलग जीवन शैली होती है क्योंकि वहां का परियावरान, वहां की प्रकरती, वहां के बातावरान के हिसाफ से वो चलता है अब कोई देश, दूसरे देश की जीवन शैली अपनाना शुरू करते है तो वो मूर्ख और महां मूर्ख कहता है अपने देश की जीवन शेली और परियावरण वाता वरण को भूल कर दूसरे देशों की जीवन शेली परियावरण vice वाता वरण को हम अपनाएंगे तो मुर्खता में जाएंगे और इस मुर्खता का अंतिब चरम पहा होगा जब हम स्वास्त से बेगत अलब हो जाएंगे और बीमारी होना दूप जाएंगे हमारे भारत में ऐसा ही हुआ है पिछले धाइस साल को अमेरेजों की गुलामी में रहे धाइस साल से पहले मुसल्मानों की गुलामी में रहे इस गुलामी के दोरान जिनोंने साशन किया उनके ही ज्यान को हमने अपना ज्यान मान लिया कुछ मुसंदान आए जो राजा बनकर बैठ गे इस देश में उन्होंने कुछ ज्यान लाया तो हमने मान लिया यही हमारा ज्यान फिर अंग्रेजोंने साशन किया अंग्रेजों से पहले फ्रांसिसियों ने किया उन से पहले डच लोगों ने किया और उन से पहले पुर्त लाली उने किया तो पुर्त लाली डच अंग्रेज फ्रेंच जो कुछ ग्यान लाए हमने उनको भी मांग लिया कि यही हमारा ग्यान हमारा अपना जो मूल ग्यानी था वो कहीं गया उसको ना हमने पढ़ना समझना कोशिश किया जो बाहर से आया हुआ था उसको अपना बना लिया अब तक्लीफ की बात ऐसी हो गई जि भारत में अपना मूल ग्यान जानने वाले जो लोगे वो खतम नहीं हो गया है वो आज भी है लेकिन हमने उनको महर्त देना कर दे इस देश में आज भी सादो संथ महात्मा है जो भारत का मूल ग्यान जानते हैं वो आपको बोले हैं आपको ज़िएगा अरे उटी तो आदा दे बटटट करने और को यह अमरे जा जाए और यहां एक र्याक्षान दे ले नेचरो गजी पर तो आप तारिया पिखेंगे होई यह तो बड़ा ज्यान आद दे वो नेचरो गजी हमारे महराज की सबरे से शाम तर रोज सोना तो तो हमको लगता नहीं है कि वो कोई जान दे विदेश का आके बोलेगा उसी बात को बहुत अच्छा योग प्रायाम को लिए हिंदुस्ताने सिखा यह कुछ खास बात नहीं कोई विदेशी आके कहने नहीं बहुत अच्छी बात है राम देशी मुझे कहते राजी भाई जब से मेरी विदेश यात्रा हुई है भीड बढ़ गई है मेरे नहीं आने बात है क्योंकि हमना विदेश होके आगया ठपता लग गया मेरे उपर के कि मैं फॉरी बिटर्न हूँ तो मेरे ज्यान की कीमत बढ़े तो यह हमारी अपनी मुर्खता है और इस मुर्खता में हम डूख गई है इसलिए हम अपने जीवन से अलग हो गई है और इसलिए बीमारियों में डूख है यह मुझे ऐसा रखता है अगर हम फिस्टे अपने ग्यान में वापस आ जाए तो शायद यह बीमारियों हमारे जीवन से चलिए जाए इस द्रश्टी से मैंने कुछ करना शुरू किया और पिछले दस बारे वर्षों से भारत का क्या ग्यान रहा खान पान में चिटिट्सा में आचार गावार में जीवन में परबराऊं में और ओम अभूम के इकठ्ठा करना शुरू किया और यसे नोगों को बताना शुरू किया लोगों से मैंने कब भाईया मैं तुम को यह बता रहा तुम इसको करो और रिजर्ट देखते हैं क्या हैं और आप सुने देख तो हैरान हो गाए इतने अच्छे रिजर्ट कि लोग सोच नहीं पाते हैं कि राजी भाई थोड़ी सी जीवन शेवी हमने बदली और हमारी ये ये बिमारिया चीप हो गए खान पान के तरीके बदल दिये हमारी ये बिमारिया चीप हो गए आचान विवहार का तरीका बदल दिया हमारी ये बिमारिया चीप हो गए तो मेरे समझ में आया कि बिमारिया चीप करने का जो असली इलाज है वो दवाओं में नहीं है डॉक्टरों के पास नहीं है वो भारत यान हम तक कहुँचे तो शायद बहुत अच्छा पर इस द्रश्टी से आज में आपको छोटे-छोटे कुछ सूत्र बताने आए वो मेरे नहीं है भारत में हजारों लाखों साल करें रिशी मुनियों के बनाने को है पिछब कुछ सालों से मैं थोड़ा अध्यान कर रहा हूं स्वदेशी ज्यान देने वाले शास्त्रों पर उन में से एक है चिकित्सा का शास्त्र चिकित्सा का भारत में कोई शास्त्र नहीं है यह आप ज्यान रखिए जोगी शास्त्र है वो जीवन जीने का आयूवेड है तो चिकित्सा का शास्त्र नहीं है वो जीवन जीने का शा कि आयुर्वेद में दवाओं का इस्थान नात्र बारे प्रतिशक है अगर सौ प्रतिशक पूरा हम मानें तो दवाओं का हाल सिर्फ बारे प्रतिशक तक सीमित है उसके आगे खानकान, रहिल सहन, रीत विवहार, आचार विचार इन सबसे बुड़ा है तो वहने भूमने कास्त्रों को पढ़ा, करते-परते कुछ इकठा हुआ, वह आपको मैं कहने आया, और जो कुछ की मैं कहूँगा, अगर आपके पास कागज पहिन है तो इनोट कर लीजें, क्योंकि वह आयू में तो सबसे आगे होगा, बंद में सबसे आगे होगा, दीर्ग जीन भी होगा, निरोबी होगा, सुखी होगा, स्वावलाण भी होगा, किसी पर निरबर्वी होगा, और इनके तो सूत्र है बागवर्द रुशी के, ये सूत्र मुझे ऐसा लगता है अब पढ़ने के बाद, कि ये सभी बच्चों को पढ़ाए राने चाहिए बच्च कर देंसे, कम से कम स साथ भी कख्षा से तो ये बढ़ना शुरू कर देना चेए, सा भी से अगर हम लिद्धयार्थियों को पढ़ाएं, तो बारभी तक आते आते हैं, लगवर्द ये दो हजार सुत्र सभी लिद्धयार्थियों को कंखस्त हो सकते हैं, और वो लिद्धयार्थी अपना पूरा जीवन, निरोगी, निरामे, सुखी बना सकते हैं और उनका हुआ तो परिवार का हो सकता है परिवार का हुआ तो देश्टा हो गए दवाव में निर्भर रहने की कोई ज़रुदत नहीं बादमट रिशी जो सबसे महत्यों की बात कहते हैं वो अबने यहां से शुरू करता वो यह कहते हैं कि मनुष्य जहां रहता है वहां की प्रकर्ति, परियावरन और बातावरन का ध्यान उसे हमेशा रखना चलिए जहां भी रहता है हम भारत के रहते हैं भारत में धमतरी में रहते हैं दमकरी का पर्याँवारन बातावरन और प्रकरति अमके आठे़ें। प्रandelि कीशा है? दमकरी समसी तोश्णे. समसी तोश्णे का मतलब ना तो यहां बहुत ठंड होगी ना यहां बहुत जक्ठा गर्मी होगी। वहका का बहुत बादी वही जड़ी में आफरीका जैसी ज़़ी नहीं हूए। और की चइटर और घर्लिद्वरू chickens गळूते चांब। ऐसा करके सबतरे का मौसम ये लगवा भारत में 680 जिलों में है जो धंकरी का मौसम है वो 680 जिलों में तो 680 जिलों तद ये सबदा बेजी तरह से लागो होती है तो बादलक पर विशी कहते है कि मनुष्य जहां है वहां की प्रकर्टी परियावरों और जातावरों को ध्यान के रखकर उसको अपनी जीवन के फैसले लेने चले चोटे फैसले हो या बड़े क्या थाना क्या नहीं खाना कब खाना कब नहीं खाना कितना खाना कितना नहीं खाना ये सब छोटे छोटे फैसले से लेकर बड़े बड़े फैसले तक सब उसको प्रकरती परियावरन बातावाण को ध्यान में रखके लेने चाहिए हमारी प्रकरती परियावरन बातावाण को हम ध्यान में रखके अपनी जीवन को चलाए तो क्या चलाए, कैसे चलाए उसके बारे में वागवट कहते हैं कि अगर समसी तोष छेत्र में कुछ लोग रहते हैं तो उनके लिए अलग सूत्रों में लिखिए जादा बारिश वाले छेत्र में कोई रहता है तो उसके लिए अलग सूत्र है बहुत ठंड वाले छेटर में कोई रहता तो उसके लिए अलोग सुट्र हैं मानि भारत ना उत्तरांचन में रहने वाले आदमीं को वो सुट्र लागु मी पढ़ता जो आपको पढ़ेगा जम्मु कश्मीर में तो रहेगा उसको बो लागु मी पढ़ेगा तो आपको पढ़ेगा जम्मु कश्मीर उत्तरांचन जम्मु कश्मीर उत्तरांचन के आसपास के एरिया में रहने वालों के लिए अलग है आपको रहने का है जहां पर आपके लिए अलग है बहुत सरन सर्वे हैं, आप चाहें तो याद करनें, नहीं तो कॉपी बेंट के लेकिन और रोज इसको पढ़ते रहें, जैसे कभी आप रामचरित मानस पढ़ते हों, भगवधीता पढ़ते हों, शास्त्र पढ़ते हों, पुस्तक्र पढ़ते हों, ऐसे ही छोड़े छोटे उन में से पहला सुत्र, पहला सुत्र भागवर्टि उशी कहते हैं कि जो ग्रती समसीतोष्ण दिलवाईं में रहते हों, उनको सबसे ज़्यादा ध्यान अपनी जीवत शैली में ये रखना चाहिए, कि हर काम उनको नियम से करना पड़ेगा, बिना नियम कुछ नहीं रहते हैं कि जो ठंड वाले हैं, वो कुछ नियमों की छूट छाट ले सकते हैं, जो बहुत बारिश वाले अलाके में रहते हैं, उनको भी कुछ नियम की छूट छाट ले सकते हैं, लेकिन समसीतोष्ण वालों को हर चीज का हिसाब किताब रखना है, माइक्रो और मैक्रो, तो आपको हर चीज का हिसाब किताब करना है सोने का, उठने का, बैठने का, खाने का, पीने का, चलने का, दौरने का, हर चीज का हिसाब किताब करना है और जो हिसाब किताब ऐसा हो कि आपके जीवन में आ जा रहा आचरवन में आ जा रहा सुगर से शाम तक की जो दिंदेगी है इसमें आ जा रहा तो वो बोलते हैं कि सरस्वेश्ट है और अगर उसके हिसाब से आप आचरा करना शुरू कर दें तो वो मानते हैं और कहते हैं गारिंटी देते हैं कि आपका जीवन हमेशा मेरे लिए रहे रोग हुटतर है अब वो कहते हैं कि यह जो समसीतोशन इलाके में रहने वाले लोग हैं इनको सोने, उठने, बैठने, खाने, पीने, हर चीज़ का दियान करता है तो मैं खाने पीने से शुरू करता हूँ और स्वास्त उसमें आता चला जाएगा वो आपके अपने आप समझना आज़े खाने पीने से शुरू करता हूँ और अन्त खानगा सोने, उठने, बैठने से, चलने के पीने से खाने पीने को बारे में चलने कि शीट सौले बागवट्ट कहते हैं कि समसीतोष्ण इलाके में रहने वाले लोगों को सबसे जादा ध्यान अपने पेट पर रखना है क्योंकि पचन शक्ति उनकी सरवश्रेष्ट नहीं हो सकती, प्रयास पूर्वक करनी पड़ेगी आपकी तो टाचन शक्ति है ना, वो सरवश्रेष्ट सामने रूप से नहीं होगी, प्रयास पूर्वक करनी पड़ेगी और वहीं बागवट को बोलते हैं कि दूसरे कुछ छेत्रों के लोग ऐसे हैं, जिनकी पचन शक्ति सामने रूप से सरवश्रेष्ट होगी, बिना प्रयास के भी मिल जाएगी आपको प्रयास करना पूरेगी तो आपकी पचन शक्ति सबसे अच्छी हो, ये वो बहुत जोड दे के कहते हैं, बागवट्टे कहते हैं कि समसीतोश्रों इलाके में रहने वालों को पाचन शक्ति सरवश्रेष्ट होना चाहिए अगर उनकी पाचन शक्ति अच्छी है, तो उनका जीवन सुखी है ये हमें ध्यान दखना है, तो हमारी पाचन शक्ति सरवश्रेष्ट को उसके लिए पहला सुक्त उनों ने लिया बोजनान के रिशुकवाई इसका अज़ है, बोजन जन्त में पानी पीना, जहर पीने के बरादर है जो लोग समसीतोष्ण शेक्र में रहते हैं, उनके लिए हमारे लिए, हम जहां लिए हम अगर खाना खाने के बाद पानी पीए हैं, तो बागवट पनेश्री बोलते हैं कि हमने जहर पी लिया इतने कड़े शब्द में वो कह रहे हैं इस बाद में क्यों वो एक्स्प्लेनेशन है वो ये कि जो समसीतोष्ण इलागे में रहने वावे लोग हैं, वो जैसे ही खाना खाना शुरू करते हैं, उनका पाचन भी तुरंद शुरू हो जागा और खाने का पाचन करने के लिए उनके शबिद में अगनी प्रदीत होती है, जैसे रसोई घर में अगनी प्रदीत होती है, वो जन पकाने के लिए, वैसे ही पेट में अगनी प्रदीत होती है, वो जन पचाने के लिए बहुत सुन्तर उधारण वो देरा है इसके लिए वो यह कह रहे हैं कि हमारे रसोई घर में दूद है और चावल भी है लेकिन अगनी नहीं तो क्या करें दूद चावल को मिला दो अगनी नहीं तो खीर कभी भी नहीं बनेगी हमर पास चावल है और पानी है अगनी नहीं तो चावल कभी भी भाद नहीं बनेगा हमर पास दाल है और पानी है अगनी नहीं तो दाल नहीं पके भी भाजी अच्छे से अच्छी है मसाला और भी अच्छा है अगनी नहीं तो भाजी नहीं पके भी ऐसे भीसियों धारण को आपको दे सकता तो वो ये कहते हैं कि जैसे रसोई में अग्मी का महत्व है ऐसे ही पेट में भी अग्मी का महत्व है पेट में अग्मी है तो भोजन ठीक से पचेगा नहीं है तो नहीं पचेगा और वो कहते हैं कि जो भोजन नहीं पचा सके ने, उनको जीवन में 108 वोज आने ही वाले हैं, कितना भी वो बचा होता है, क्यों आने वाले हैं, तो वो कहते हैं जो भोजन पचेगा तो रस बनेगा, रस में से मास मज़्जा रख्टवीर मल और मूत्र बनेगा, नर्भूत्र शरीर के काम नहीं है तो बाहर में पर जाएगा, मास मज़्जा रख्टवीर शरीर के काम का है तो शरीर उसको धारन करेगा, और ये मास मज़्जा रख्टवीर ही है जो शरीर को चलाएगा, बात समुझने आती हैं और सीवी से आपको अग्मी की जोड़त है जैसे रसोही में वैसे प्रेट में तो अग्मी चाहिए खाना खाते ही ये अग्मी जल जाती है ये ओटमेटिक है आपने बोजन शुरू किया अग्मी प्रजिक्त हो गई अब ये अग्मी तब तक जलती है जब तक कि भोजन का रस नहीं बन जाता है और भोजन का रस बनने में लगभग सामन नीरूप से एक गंटा लगता है रस बनकर आगे जब भोजन पचता है उसमें चार गंटे लगता है रस बनने में एक गंटा लगता है तो बागवट्टे विश्य का कथन है कि जब तक रस नहीं बना तब तक पानी नहीं पीना चाहिए क्यों? रस बनाने के लिए अग्मी जल गई है आपने विड़़़़़ विड़़़़वाने पी लिए अग्मी खांत हो जाए थी ब्रस बनी गाने, भोजन सड़ेगा और बादबट कहते हैं कि सड़ा हुआ भोजन एक सो हाट रोग पैदा करेगा कौन बाद से लोग पैदा करेगा एम एसे बीटी, हाइपरस्वीटी, अलसर, तब की अंसर, गैस बनना, जलन होना, हट्टी रटा रे आना, मूने से पानी आना, ये सब और यह तो छोटे छोटे और अंतुमें खतरनाक से खतरनाक हो पेट का कैंसर, बड़ी आत का कैंसर, इंटिस्टाइनल कैंसर, रेक्टम कैंसर, पोलेक्टल कैंसर वहां तक एक सो आट को । तो इसलिए, आप जहां रहते हैं, उस इलाके में खाने से जादा महत्तुमून है, खाने को पचाना, तो आप पाचन पर ध्यान कीजिये, मन पेट पर ध्यान दीजिये, तो उसका फिछा सूत है, खाना खाने के बाद पानी मत पीजिए, चलेगा, नहीं चलेगा, कई अगर आप खाने के तुरन बाद बरके पानी पी रहे हैं, तो मत कीजिए, बंद कर देजिए, इस आदत को बदर देजिए. फिर कई लोग कहते हैं, कि अगर खाने के बाद पानी नीपी हैं, तो गला साफ नहीं होता, तो उसके लिए विकल्प है, क्या विकल्प है, तो हो कहते हैं, कि पानी छोड़ कर, कोई भी ऐसा तरण पडार पीजिए, जो अगनी में मदद करें, विज्यान की भाषण में इसको तो हम oxidation कह सकते हैं, mitochondria में oxidation होता है, ये हम विज्यानी की भाषण में, आदली विज्यान के कह सकते हैं, बादबच उसको कहते हैं, कि फेड़ने जधर अगनी है, जधर के अगनी प्रदीप हो, तो वो कहते हैं, ऐसा कुछ भी लोग, जो अगनी को और ज्यादा बढ़ा है, शांत ना करें, तो अगनी बढने वाली क्या क्या चीज़े हैं, तो वो कहते हैं, सबसे अच्छा है दही का मठा, फिर दूसरा कहते हैं, दूद, और तीसरा उन्होंने बताया है, कोई भी फल का रस, घास कर खटे फलों का रस, जैसे संद्री का रस, मुसम्मी का रस, अंग अगनी को अगनी को और पवीत करते हैं, तो चरक्षी बोलते हैं, भोजल के बाद या तो कोई रस पीओ, गन्मी का पीओ, संद्रे का पीओ, मुसम्मी का पीओ, आम का पीओ, अनार का पीओ, अंगूर का रस पीओ, कोई रस पीओ, खाना खाने के पड़ाते हैं, या तो मठ कपीना है और रस क पीना इस ही भात हो यह कहते हैं कि सुबह का भोजन किया है तो रस मिल s दूपहह का भोजन किया है तो मठशकिण उन्हों और राग को भोजन किया है तो दूब और वो इतनी सकती से अगला वाकि वोनते हैं कि ये तीर जो ओर्डर है रस सुबह पीना, मठा दुपर को पीना, दूद शाम को पीना, इसमें इंटरचेंज भी नहीं चले लिए कि दूद सुबह पी लिया, मठा राथ को पीना, जूद दुपर को पीना, ओं दूद पीना तो राथ को पीना, तो आप खाना खाने के बाद ये टीन चीज़न के सकते हैं जूस पिलीजे, मठा पिलीजे, दूद पिलीजे, पानी मत पिलीजे, पानी मत पिलीजे, और आपके उपने में तुरल प्रशन आएगा, कि जूस में भी तो पानी है, और मठे में तो पानी ही पानी है, दही तो थोड़ागे है, और दूद में तो आप जानते हैं, नब्बे से ज्यादा प्रतिशन पानी ही होता है तो चरक रिशी अद्वत हैं वो सौरी बाग अगट अद्वत हैं पानी मत प्यों ऐसा बोलते हैं और जूस प्यों ऐसा बोलते हैं जूस में पानी है मट्टे में पानी है जूस में पानी है तो इसका बहुत सुंदर उत्तर उन्होंने है और यो तर आपको समझने आ जढ है तो मैं एक फिन के गानिया का उधार नहीं करता है कौि आपको जलदी समय है हर देश में कुई फिल्म बनी कि नाम नहीं आ गода ऊसमें गाना था पाणी पाणी के से Yasim कौन जी कुछ लिएग बूया ए stud research पानी यह पानी तुछ पानी कה अपना कोई गन नहीं तानी का अपना कोई जह तो जिसमें दो वैज़ तो जूस के जैसा है दढ़ी में पानी जो है न देखी जैसा और दूद में पानी दूद के जैसा ओ मच्टे में पानी दूद है वह Subsies सादा पानी मत्पी, दूद में है पानी तो वो पी सकते हैं, मठ्गे में है तो पी सकते हैं, जूस में है तो पी सकते हैं, तो पहला सूत्र हो गया, चलक सोई, बार लगते रिशी के अमसार, खाना खाने के बाद पानी नहीं पीना है, पीने के लिए तीन चीजे हैं, जूस, म जो diabetes के patient है ना, जिनको किसी को भाएं के diabetes यस साथ से, बारे साथ से, और वो कहते हैं जी control भी नहीं आती, 3-3 बार injection लेते, insulin के फिर भी नहीं आती, उनको ये एक सूत्र मैंने बताए कि कर लो, मुफक में है, बार्वर्प निशीता, इसमें कोई copyright नहीं है, फुगर्ट मैं तुमको दे रहे हैं, खर्चा करने की ये कुछ नहीं है, करनो इसमें बुरा ही क्या, तो जिसने भी किया है, चार-पांच महीने के बाद हरे ने मुझे खोन किया राजी भाई, काम बहुत आता है ये सुगर्ट मेरी शुगर्ट के उनकों कभी नीचे रहती ही नहीं की, और ये बेशूर्ट पर कालंग किया है, तो 170 तक आ गए है, बिना किसी दवा की मज़त के सिर्फ इतना ही किया है, कि बोजन की बाद पानी नहीं किया है, सुगर्ट बोजन किया है, जूस पिया है, दुगर्ट बोजन किया तू, मठा पिया रात को पिया तू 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 पिया है, और ये डाइविटेस बादे अकेल हो नहीं है, मैंने कुछ ऐसे लोगं को बता तो आप भी ले आओ, अच्छा सूप है, खर्चा कुछ भी नहीं है, मुफत का, बस इसमें आदर बदलने, आदर बदलने से बदल जाते हैं, शरीर के बारे हैं, बालगवाश रिशी कहते हैं, यह बहुत फ्लक्सिबल है, आप जैसा चाहो ऐसा हो सकते, आप बदल दो, आदर करेंगे जैए, कल से शुरू करें, फिर आगे का यह थोटा सा नियुम है, वो नियुम तो नहीं है, लेकिन पूप नियुम है, वो यह कहते हैं, जिन लोगों को खाला खाते सम्हें पानी की जरूलत है, वो क्या करते हैं, तो उनके लिए उन्होंने कहा हैं, कि खाला धीरे चबा चबाते खाएं, तो पाली की जरूनती नहीं है, और उन्होंने इस बात को बड़े अच्छे करिंपे से समझाया है, कि जिसके जितने दान, उतनी वाद चबाएं, यह याद रखने में बहुत ही आसका है, मुझे मालू मैं कि मेरे दान गठाई से, मुझे मालू मैं, तो तीस बर चबा, अठाई से तो अठाईस बर चबा, तो वो कहते हैं कि दान के हिसाब से चबाओगे, तो बीच में भी पानी पीने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्यों मुझे में जो पानी बन रहा है, जिसको आप लार कहते हैं, चबाई के जादा, तो यह खुद ही इत अठाई के नेरे चबा-चबा के खाना, अच्छा, अब मैं आपको एक दूसरा उल्हारन देताँ तुरंत आपके ख्याल में आएगा, बादुबर्ट रिष्टी ने यह जो सूत्र दिया, इसका पालन मनुष्य को छोड़कर सब जीन करते, मनुष्य छोड़कर, गाय को दे ने यह मालू है, भैस भी सुबह खाना खाएगी, पानी दुपहर को पीएगी, यह मूर्ख मनुष्य को नहीं मालू, भैस पे भी गया दीता है, जाद में, गाली जानवरों को देता है, और जानवरों से जादा मूर्ख ही, कभी आपने सुना गाय को डाइडिटीज हो गया या भैस को अर्फ्राइटिस हो गया, या भैन को कंदे का दिर्ण हो गया, दो तीन कन माल रोज लाता है, ले जाता है, फिर भी कंदे का दिर्ण नहीं होता, हम अपना वजन शरीर पे ले जाते हैं, तो हमारे कंदे सरक जाते हैं, तो यह गाय भैस हमसे जादा स्वस्त हैं, पक्षियों को आप देखो, सुबह सुबह आना चुगे हैं, पानी दुपहर फोजी पिएगे हैं तो हर पक्षी और पशू पानी और खाने के बीच में चार गहंटे का अंतर रखता है बारगवट कहते हैं कि वो मनुष्य से जादा होश्या है हमको यह समझने की ज़र रहा है और अगर हमने यह समझ लिया, तो पक्षी स्वस्थ हैं, हम भी स्वस्थ हैं तो कल से आप यह शूर करगो, खाने के बाद पानी नहीं पिना खाने को इतना धीरे चबा-चबा के खाना, कि वो पानी की तरह से नीचे उता जाए खाने के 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 खान उनके खाने का समय दुपह है रसीले फन सुगय थोस दुपह है आप सब को समझ में आगया आपको भी आगे बढ़ू दूसरा सुथर बहुत अच्छा दूसरा सुथर और अच्छा वह कहते हैं पाने आप पीते हैं बोजन के बाद कीजिए कम से कम यह पढ़िते बाद जैसे खाने हैं चुडिया पीती है तो पानी पीती है तो मनुष्टी के लिए वो कहते हैं पानी सिफ करके पीना वूट-वूट पानी पीना थोड़ा थोड़ा पानी पीना यह अभी हमोंसे लोटत गराते गड़ट ड़ट ड़ट सदड यह बहुत गलब करिका है गिलास लगाते है फाली कवी होता है जब छूपता यह गलब परिका है पानि ऐसे पीना चारीये पेलउट एक एकसित जैसे आप गरम दूप पीते हैं ऐसे पाली पीने की आगर डालिया है क्यों उसका कारण वो बता है वो ये कह रहा है कि मुँँ में जो लार बनती है न ये शरीर की सबसे अच्छी आउशनी है और आप ये जादते हैं और महसूस भी करते हैं कि जानवर सब अपनी बनी से बड़ी चोट को चाट-चाट को भी कर लेते हैं क्योंकि उस स्लाइवा में मेडिसे हाँ तो मनुश्री के स्लाइवा में की मेडिसे हैं और भागमट का ये कथन हैं बहुत गहरी बात उनोंने कही है कि पूरे ब्रह्मांड में ये ही ये लार है जो वात, पित, और कफ तीनों को संतुलन रखती है तीनों को एक साथ संतुलन रखने की पातत इस लार में है और वो ये कहते हैं कि ये लार अगर शरीर में ज्यादा मात्रा में अंदर जाए तो वात, पित, कफ तीनों का संतुलन रहेगा और वातित कफ के असंतुलंग से रोग आता है अगर ये तिनों संतुलंग है तो रोग क्यों आएगा आपको ये रोग योज़े तो गुड़ गुड़ बरके पानी करें ये दूसरा लिए कर सकते हैं कोई मुश्किल है बस आदत बदरें तीसरा लिया तीसरा लियाम वो कहते हैं कि भारत में जहां आप रहते हैं प्रकर्थी और वातावरण के हिसाब से पानी का तात्मान करें आपकी प्रकर्थी और वातावरण मेंने आपसे का समसितोष नहीं तो पानी का तात्मान भी वैसा ही होना चेह मानें आप ठंडा पानी नहीं पी सकते मानें फ्रिज में रखा हुआ पानी आप नहीं पी सकते बरफ में डाला हुआ पानी आप नहीं पी सकते यह आपके लिए बर्जित है तो आज से ठंडा पानी कुना बन कर दिए फ्रिस्का पानी बन कर मीजिये बरफदाबादाताई जान शाथा। वो ये कहते हैं कि अगर समसी तो शुष्मिक्षेक्र में रहने वाले लोग ठेंडा पानी पिएगे तो क्या होगा तो वो ये कहते हैं कि उनको सब से खराब रोग होगा मलबदगता। मलबज़ता में अंस्टिपेशन, कबज़ियत और मैंने ये बहुत अच्छे से अपनी आपनों से देखा है रोज में देखता मुस परश्ट जो लोग ठंडा पानी पीते हैं तो चिल्ड वाटन फ्रेज में रखा, उनकर से बरफ डालीके पीते हैं उस सवेरे जब संदाब घर में जाते हैं तो एक एक गही नोगत दितनों बाहरा है उनको पूछो क्या करता हो एक गही ने तो कैसे ओम साथं लोगी मिलिन रूपलते हैं मेने दीन पढ़ते हैं क्यों पढ़ते हैं? पेट साफ नहीं होता इसलिए प्रतिक्षा पर नहीं परते, कई बार जोर मेराना परता, फिर भी नहीं होता, गाना में आते हैं, मेरे सपनों की रागी कभी आई दी, आती नहीं, फिर ठाखार के, एक बार आजा, आजा, मोट नहीं आते, तो बार भट निशी बहुत स्वष्ट कहते हैं, कि समसीतोशन छेतर के लोग, फ्रिस का पानी पिये, बरफ का लहुआ पानी पिये, तो मन बद्धता होगी, मन बद्धता होने से 130 गोग आई गे, और जिनके निभर आप उभी दोगों से लड़ते हुए मर जाए, इसलिए पा आपका टेंप्रेचर आपका टेंप्रेचर सामनी रूप से 30-35 degree centigrade है, उसलिए तेंप्रेचर का पानी पिये, माने इसको सरर्भाश estáne ने चले हैं, हलका गर्म पानी पिये, गुन गुमना पानी पिये, और सांपनी पिये, गोवोटन मत्की के पानी का उन्होंने बोला है कि जब बहुत गर्मी है, तापमान 40 गडरी के ऊपर निकल रहा है, तो आप मक्की का पानी पी सकते हैं, तो ये तो तीन महीं नीही होगा, महीं, जून, बहुत अधिक होगा तो अप्रेल, तो अप्रेल महीं जून को मक्की का पी लिए, बागी दिनों में और विए, कोशा पानी, कुमबट पानी, हलका गर्म पानी, गुंबना पानी भी पीजेए, तो ये तो पालन, नहीं होगा, तो मैंने बता दिया, तो टौईलेट गूम में एक एक गंड़ गजी, एक बार नुमबईयों में एक फैमिली में गया, तो मैंने उनको पूचा, अब ने कमरोग सीट क्यों बनाया है? यह जो ईवूरोप वाले बनाते हैं कयो बनाया पॉइलेट की? इंदुस्तामी पद्धिक का क्यों नहीं बनाया? उनका राजी भाई, बात ऐसी है, हिंदुस्तामी पद्धिक में पांच मिन बैठ सकते हैं हमको एक रहंदे बैठना पड़ता है, इसलिए इसको सीर्ट में बना लिया, आराम जबैट जाते हैं, अख़वार पड़ते रहते हैं, एक एक घंडे लिकल जाते हैं। तो ये कम्रोग सीर्ट बनाना कोई होशयारी की बात नहीं है, मन्नूरी काख्या है। और बार्पर्ट रिशी ने बहुत सुंदर एक वाग के लिखा है, उसको आप दिमेशा याद रखिए, वो कह रहे हैं कि स्वस्थ कौन है। तो ऐसे तो वो कहते हैं, जो स्वा में इस्थित है, वो स्वस्थ है। लेकिन ये तो वो कहते हैं, एक ऐसी परिभाशा है, जो बहुत लोगों के समझ में नहीं आई है। स्वा में इस्थित होना। एक सरल परिभाशा उन्होंने दिये। वो संस्क्रिप में लिखाने में हिंडी करके बलता हूं, वो यह कहते हैं कि जिस लियत में इंको संदास घर में, टॉइलेट में जितना कम समय लगता है वो उतने ही जादा स्वस्क है। जादो दस मिनट वाले से जादा स्वस्क्रिप और कोई भुस्ते ही बाहर आजाए तो वो सबसे जादा स्वस्क्रिप यह बात आप कभी भूलना ने, इसको आप बिल्कुल दिमाज में कहीं फिक्स कर दो, अपने ब्रेट के कमकुद्र में डाल दो, कि टॉइलेट रूम में जिसको जितना कम समय लगता है, वो जिन्दगी में उतना ही ज्यादा स्वस्क्रिप तो आप कोशिश करते रहो, कि आपका टॉइलेट रूम का समय कम होता चला जाएगा, तो यह तबी संबल है, जब पाने आप गुर्गुना पियें, खोसा पियें, तो तो तीन सूत्र हुए, चौता सूत्र है, वो यह कहते हैं कि संब सीतो शुर्ग्षेत्र में रहने वादे लोगों को दिन की शुरूवात कैसे करना, दिन शुरू हुआ, तो वो बहुते हैं पानी से दिन की शुरूवात करते, पानी से, सुबह उठते ही, सबसे पहले च इस शरीर में कोई जाए तो पानी ही होना जोगा है। अब हमारी जीवन शरीर ऐसी है कि उस्ते ही सबसे पहले चाय जाती है। और कई वग तो ऐसे हैं लोटा भर भर के पिते चाय। कॉफी, चाय, कुछ लोगों को भीडी, सिगरेट, कुछ लोगों को तंबा कुई, ये सबसे पहले अंदर जाती है। उठते ही। बाहनों में तो रिशी कहते हैं कि उठते ही अगर कुछ अंदर जाना है तो पानी जाना चेले। मानि पानी से दिन की शुरुवात करें। और इसको उन्होंने एक दूसरे सूत्र में लिखा है। उशा पानी करिए। सुबह उठते ही पानी पेजी। अब आपके से कोई लोग ऐसे हैं कि जैन धरन का पालन करते हैं। तो यह कहते हैं कि इसमें कुछ हमारी सीमा हैं। तो वह सीमा को तोरकर बाद में पानी करिए। भाई है, एक सब रूए है, वो ये कहते हैं कि दिन की शुरुआ आप पानी से करिए और रात्री का अंप दूद से करिए माने रात में आप कुछ खाना नहीं है, आखरी चीज जो आप था रहे हैं, तो वो दूद ही होनी चाहिए और सुबह, जो सबसे पहली चीज आप पी रहे हैं, वो पानी ही होना चाहिए तो रात को सोते समय दूद, सुबह उसते समय पानी, ये है नीम चौज़ा और वो ये कहते हैं, आगे, दूद पीने के साथ वो ये कहते हैं, कि दूद अपने आप में इतना स्वादिश्ट है, कि उसमें कभी भी मीची चीज मिला के पीनी चीज ज़रूरत ने पने शक्तर मत मिलाइए, बोर मत मिलाइए, खान मत मिलाइए, बुरा मत मिलाइए, कुछ मत मिलाइए, जूद जैसा है वैसा ही पीते जाएए लेकिन उन्होंने इस बात कर बहुत जोल दिया है कि दूद पीना है तो गाय का ही, गव, गव शब्द का इस्केमाल किया है भैस के गूप के लिए नहीं कावा और ये हमें दिखाई दे रहा है जब से इस देश ने भैस का गूप पीना शुरू किया है लोग भैस जैसे ही गोए आप देखों भैस कैसी है सड़क पर खड़ी हो जाए सामने से फ्रक आए पीछे से बस आए कितना भी होड बजाए बैस अठी वहीं खड़ी है अकल नहीं हगे है से बैस की चड़ में भुश जाए है और भुश गई तो बाहर नहीं आए मारों के जंटा फिल की नहीं आए और बैस का बच्चा जो बैस का गूप पीता है आप जानते हैं जनम ये पर ही गिर जाता है खड़ा नहीं रह सकता और चार-पांच दिन तो हिलता भी नहीं है इतना आलसी है भी खड़ा रहता उखागे दूसरी जगे रखना पर और गाय का बच्चा देख लो गाय का जूफ पीता है जनम लेए तो आग़े गेंटे में तो अपने आप खड़ा लिया जा और अगले गेंटे में तो जनमी शुरू कर देता और डो गेंटे बाद के बाद तो आप पब नहीं सकते इतना दौ जाता है क्यों? गाय का बच्चा है तो गाहे के दूद में चुस्ति फुर्ती है, भैस के दूद में आलस से है और भैस का दूद हमने पिया है, हमारे पुर्खों में किसी ने नहीं किया बगवान प्रश्ण ने कभी भैस का दूद ने थे, राम जी ने कभी भैस का दूद ने थे मैं कभी–कभी सोचता हूं किख्रश्म भगवान तो 7,00,000 गाय पाऊते थे, एक भेस को रखी सकते हैं। जो रहती 7,00,000 गाय को पाजन कर सकता हूं एक भेस को पाली सकता था, एक भेस नहीं रखते हैं। क्योंकि को जाकि पेस जो भेस कैसे हैं। राम जीर ने कहुँ भेस नहीं रुठी है दर्त वहभार के पास tobl Lex tirution के अफरेकर प careless है द्धिन पारियो हाँ तो जाना है अगर यम्राज के पास तो थूद भैस का गूर्तियों मुझे कोई तक्लिफ नहीं आपकी और ये बात को बिज्ञान के आधार से बता देता हूं सारी दुनिया पर वैक्यानिक ये मांते हैं और रिसर्च की हो रही है कि भैस का गूर्ट पीओ तो शरीप में कॉलस्प्रम जाड़ा बनेगा और ये कॉलस्प्रम ही है कि हिद्य घात लाका है और हिद्य घात आएगा तो यम्राज को परचा नहीं कुरेगा तो भैस का दूज पीने के लिए नहीं बोला बागवट रिशी ने गहा है गाय का दूज पीना है तो दूज भी भी पीना है तो गाय काय करें कई और मुझे ऐसे दिया इसलिए मैंने जिए एक्स्पेनेशन दिया उन्हें का राजी बगज हम सुब पानी कि ते रात को दूज पीते फिर भी ह आपका सोने का समय है और आप में सब को लोग ऐसे हैं जो रात्री भोजन नहीं करते हैं तो जब भोजन का आखरी चुरण है तब ही दूज पी लीजिए उसके बाद कुछ पीने का नहीं है सो जाने बाएं तो चार सुत्र हो गए पहला सब रिपीत करता हूं भोजन के तु अब फीना हें चौसर सुत्र है जूँथ भूजद बढ़ को पना है पांच्वा सुत्र हयर दिन की शुरूरा आपके पाने से करने है का यहूंशा पानी करना है जबंगे से बहुत नहीं हिसाफ़ कि बने पर बन की पानी ने की मात्रा प्या करें अलग-अलग मुक्ती के लिए अलग-अलग पानी की मात्रा है किसी का वज़न अगर 70 किलो है माननी की तो उसको कम से कम 5 मितर पानी की बात करें जाएगा किसी का 60 किलो है तो कम से कम 4 मितर पानी की पचास किलो है कम से कम 30 मितर पानी की सुबह नहीं, पूरे दिन में, मैं जो बात कर रहा हूं, इतना पाली पिना तो पूरे दिन में, सुबह सुबह तो पीदि पाई दो, 4 लीटर पामी पक्ता कर लीजे एक दिन में, साथ किलो बजन हैं तो चार लीटर पामी पक्ता कर लीजे, पचास किलो बजन हैं तो तीन लीटर पामी पक्ता कर लीजे, तीन लीटर से नीचे वो बोलते हैं कि किसी को नहीं किना, क्योंकि वो πुलते हैं कि पचास किलो से अगर कम भजन ही तो वो भीमार है वो बोलते हैं कि अस्वस्त है, उसको भजन बढ़ाने का कोई नहीं उपाई करना है चाहिए तो दीट शार पांस नीजत की टेटेगरी हैं, अगर कोई बोलेगा 80 km वजन है तो पानी बढ़ जाएगा, 100 km वजन है तो पानी बढ़ जाएगा, यह धियान लबत है, पीने का तरीगा सिर्फ करके, पानी की मात्रा वजन के हिसाब से, और हल्का गरुपणन है, अब इसमें स शुलक हो जाता है चार बजय से मेकर सूर्य ऊज़ा है तो उते बीछ में जा ग्रलत tips करेंगे 2020 चार दो शुलका बहुंजुक् 1-8 है है anyways और उन्हें कहते हैं कि सिप करके पीते जाएंगे तो तकीफ नहीं आएगी, गटकर पीएंगे तो पेट को ही जाएगे, तो धीरे धीरे पीड़े, सिप-सिप करके पीड़े, और उनका ये एक छोटा सा सूफ कि मैंने बहुत लोगों को अजमाया, ऐसे अभी-भी मैंने सब्सक्तर किलो है, इतना बजन बढ़ है, तो भीचागा अमेरिका से वापस आजया, क्योंकि उसको नौकरी से निका लिए, अब दूसरी किसी कंपनी में नौकरी नहीं मिली, तो अमेरिका में अगर नौकरी ना मुझे तो रहना बड़ा मुश्किल है, तो दोलाग पसा ज सब्सक्तर की अगर इस ना ही कुछ रास्ता की है, तुम अगर आजनें को बूख बनी है, पानी को कभी भी सुबह उठो तो सबसे पहले पाली दियो, ये कुछ सुट्र है, चाहो तो पालन कर दो, उसमें कर लिया है, आज उसको एक साल और साथ मिलने में हो गए, एक साल और साथ मिलने में उसका बजन, अब मात्र सप्तर किलो है, एक सबसक्र किलो से सबसक्र किलो से शिर्ट का पालन करना से, और मजे के बात यह है, वो खुद कहता हूँ कि मेरे शरिग में कोई लौई बंजोली नही है, फ्रेशíनेस है कहिसे, सिब करके पानी की निले लगा पानी बोड़ें के विए पेंटे के बाद हरिका भूपुना पानी सुगर उफते ही पानी वजल अपना को उसका कम होगा तो मैंने वेते जी को पूछा कि अब उसका 70 किलो आगे आगे क्या होगा तो उनका चिंता मत करो इसके आगे कम नहीं होगा दवरानी की बाद की है तो मैंने का बाद बड़ते विशी ने इसके लिए कुछ बोला और उनका हाँ बोला और वो बोलते हैं कि पानी जो है जब शरीर में सिमेट्री आ जाती है समान उपात आ जाता है उसके बाद बजन करना कम बनी कर देगा अब समानपाद आ गया, समानपाद क्या आ गया, उचाई के हिसाब से बजन आ गया, जितनी उसकी उचाई उतना बजन होना चाहिए, आप उसके बार को कितना भी ये करता रहें, अब इसके नीचे बजन नहीं जाए जाएंगा, जितनी अच्छी चीज हैं आप सोचेंगे, हम वजन पिर पहले से जादा बढ़ गया, उपवास करके वजन कम हुआ, कई बार उससे जादा हो गया, लेकिन ये चलब रिश्य सुरी, बाग मट्र का सुर्टर इतना अद्बुध है, कि जितना चाहिए, वहीं पर लाके शरीर को छोग देता है, तो आप कंद से शुरू कर दे आपको कोई एक्सरसाइज होती है, नहीं होती, सेकंडरी है, उकवास होता है, नहीं होता, सेकंडरी है, योग प्रायां कर सकते है, नहीं कर सकते, सेकंडरी है, आप कहीं जा सकते है, गुनने तहने सेकंडरी है, प्राइमरी ये है, चार सूत्र, बोजन के देर गंदे बाद पानी प्योग, पानी बूद्बूद दर्ते प्योग, हलका गुल्वना पानी प्योग, सुबह के शुरू आप पानी से करो, और आप शुरू करो कल से, आप में से जिसकों भी लगता है कि मेरा बजन ज्यादा है, चार मिनी के बाद मुझे एक छोटा सा फोन कॉली रगना, न आज तक एक भी आप दूने बोलाएंगे, ये हमारे खान पान में स्वास्त घुसा हुआ है, कैसे ये कुछ हुआ है, इसके आगे क्ली पर इक बात और शुरू है, ये चार तो महत महतु के सुत्र है, इनके साथ जुड़े हुए दो-तील सुत्र और नहीं है, वो ये कहते है कि जो समसी तो शुरू चेत्रों में रहने वाले दोगों, उनको भोजन अगर करना है, तो कभी भी खड़े होके नहीं करना है, इस्टेंडिंग पोजीशन में खाना नहीं खाना, मानि भुफे सिस्टम, वो आप के लिए नहीं है, वो बफैलो के लिए, भुफे सिस्टम, मनश्य के लिए लिए लिए, वाग मनश्य इस बात पर बहुत जोड़ देते हैं, कि समसी तो शुरू चेत्रों पर रहने वाले दोगों को, खाना हमेशा बैठके ही खाना चाहिए, तो आप गुलेंगे क्या दाहिंगे बुफे बैठके, नहीं नहीं, जैसे आप अभी हैं, ये सुख आसन है, योग की भाषा में उसको सुख आसन कहते हैं, इसी में बैठके खाना चाहिए, इसके बाद अगर कोई उसरा आसन है खाना खाने के लिए, तो बाग हटने बोदा है, दोनों पेरों को बैठ जाना, घुटने मोड का, जैसे गाई का दूद निकालते ह मैं को बैठते हैं, जमिन पे काम करते समय हम् घुडनों के बन बैठते आई, उन दोनों में से आपको जो अन्कूल पड़े हैं, आप में लोट, ये पड़ने मोड है, जीसे आप अपके बैठते हैं, तो आपके घर से डाइनीं पेब कीभा कर but आप कहिंगे कि खरीब लिया है कबाड़ी को बेच दो बहुत सारे कबाड़ खरीब लियते हैं दो इस देगा है अच्छा है उसका चरह किर्शी ने बुकफवार कटम ने बोला है कि जो लोग धंडरी एरिया में रहते हैं बहुत सर्दी वहां जमीन पर ना बैठ है खाना काते समय तो चलेगा मने द्रभू कश्में के लोग अगर मेज कुर्शी में बैठ के खाएं तो चलेगा हिमाचन के लोग अगर मेज कुर्शी में बैठ के खाएं तो चलेगा अमरीका दूरों वाले अगर मेज कुर्शी में बैठ के खाएं तो चलेगा दमतरी वालों को नहीं चलेगा तो आप गुलें निजी दाहिन देवर का क्या करें कोई दूसरा उपयोग लेंगों नहीं दे सकते हैं तो कबारी को बेचे खाना खाने के लिए तो उसका उपयोग कभी भी मत करो इसके आदेकाई को सुनता है बहुत सुन्दर है ने तो कि जैसे खाना कभी खड़े होके नहीं खा सकते बागवति विशी बोलते हैं पानी भी कभी खड़े होके नहीं पिए पानी बैठते ही भी कभी भी खड़े होके नहीं और वो बोलते हैं कि कभी कोई इमर्जिंसी है, मजबूरी है तो पानी को पीते समय आप forward bending आगे जुख जाएए, कमर से बुट्णों से नहीं कमर से जुखिए आगे फिर पानी पीने जैसे हम प्यावू कर पानी पीते ना प्यावू होगे आगे जुखते हैं, फिर पानी पानी के, तो वो बोलते हैं ये second best position है पानी पीने की प्यावू मैं आगे जुखतर पानी पीना नहीं तो आप जैसे लगे हैं ऐसे ही पानी की इसके आगे का एक नियों है कि पानी आपने पी लिया तरीके मैंने बता दिये कि इतना पी लिया, कैसे पी लिया यो भी आगया अभी उसके आगे का नियम वो ये कहते हैं कि खाना जो खाते हैं संसी चोष्पे चेक्र में बाने भारत और भारत के कई इलाखे, वो ये कहते हैं कि दुपहर का खाना कभी भी खाएं तो उसके 20 मिनट खाने के तुरण बाद 20 मिनट विश्राम लेना बहुत जो़ूंदी है दम तरी मालों को तो बहुत आँशल है आराईकल बादो भी आँशल है भारत के 680 जिले दम तरी ही जैसे है सबको दुपहर के खाने के बाद 20 मिनट विश्रांती बहुत आवश्रक है और वो 20 मिनट विश्रांती की बाद कहते हैं तो कहते हैं वाम कुक्षी वाम कुक्षी का मतलब ये जो बाया हाथ है ने लेफ्ट इसकी तरफ लेट जाए बाया हाथ नीचे रहे धाया हाथ उपर हो लेट जाए बीस मिनट लेके रहे फिर उप जाए इस बीस मिनट में नीद आ जाए तो कहता ले लीजी उसको रोकिये माँ लेकिन कोशिश करिए कि वो बीस मिनट के आगे ना जाए हाँ और यह बहुत इसकोश्ट तुम ने कहा है बीस मिनट ले ले लिए दोर अच्छा है अगर एक घंटे हो गई है नीद दो घंटे हो गई तो मोटा पाप अगना शुरू हो जाएगा लेकिन अगर हम इसको उल्टा पूछें कि दुपहर को खाने के बाद विश्राम लेही ले तो चरक रिशी में 63 बिसील्स की लिस्क बनाई है ये लोग आ जाएंगे इसलिए दुपहर को खाने के बाद 20 मिनट विश्राम जोर दीजे इस्त्री हो या पुरुश उन्होंने बोला है कि उम्र थोड़ी आगे है अगर साट साल है तो आप एक घंटे तक इश्राम दे सकते हैं दुपहर को अगर साट से 40 के बीच की उमर है तो 20 मिनट का इश्राम सफिषेंट है 40 के कवन है तो भी 20 मिनट का जादा देल नहीं सोना है सोना है 20 मिनट और वो ये कैते हैं कि ये रात की तीम घंटे की मीट से बराबर कर लेता है ये इस समय इतना अच्छा होता है तो हमारे देश में कई जगे मैंने देखा है एक नियम जैसा है दुपहर को कोई भी दुकान दार दुकान नहीं खोलते हैं इस देश के ऐसे सैपनों गाओं मैंने देखे वो शारीद बाद बच्ट के पक्के चेले खाना खाके विश्राम करते ही है और मैंने बड़े-बड़ बड़े शेवा में लेका ने राजपोर्ट जाता हूँ राजपोर्ट बहुत बड़ा इंडस्रियल सिटी है कोई भी देखती करोण पती से करोण पती और रोड़पती से रोड़पती दुपहर को दुकान पर नहीं लिखेगा दुकान बंदी रहेगी खाना खाब घर में अराम नहीं करेगा करोणों का बिज्जिस चोर देगा वो कहता परवा नहीं अपने शरी ठीक रहेगा और बहुत स्वस्त हैं ऐसे बहुत सारे हैं तो आप भी कंसे ज्यान देखिए इस रागता और इसका एक उल्टा सूत्र है आगे का कि रात को जब भुजन आप करते तो तुरंत विश्रांती नहीं लेगा बादर पिशिन बोलते हैं कि रात्री भोजन के बाद दो घंटे तक विश्रांती नहीं चाहिए दो घंटे तक स्वाध्याय करिए भज़त करिए जीवतन करिए संबाद करिए पहले चले जाए इन वो कहते हजार कदम अगर आप पैदल ज़ना तो बहुत ही अच्छा है विश्रांती दो घंटे बादी हो कम से कम अधिक से अभी कि दिन गहले वादी समसी तो चेत्र के लोगों पहले तो आप दुपहर को खाना खाए तो 20 मिनट विश्रांती लें शाम को खाना खाए तो तुरंत सोने ना जाए दो घंटे तक पूर्म दिशाने रहे तो अच्छा कभी भी सोई रुपहर को या रात को सिर्ख हमेशा पूर्म दिशाने रहे तो अच्छा पूर्म के बाद दूसरी जो दिशा है सोने की वो दक्षन या तो पूर्म में सिर करिए नहीं तो दक्षन में करिए उत्तर और पश्चिन दोरों को उन्होंने प्रास कर दे और उन्होंने explanation दिया है उत्तर की दिशा में सिर्क करके सुने से म्रत्यू जल्ली आई थी और वो कहते हैं कि उत्तर की दिशा म्रत्यू की दिशा है बच्पन से मैं देखता आ रहा हूँ अमने ने समझ में आया कि किसी की भी म्रत्यू हमारे घर में हुई तुरंध हम उसका सिर उत्तर कर गएते हैं हमारे घर में ऐसा फिर मैंने देखा वह सी कि घर में यही हो रहा पूरे भारत में यही हो रहा जिसकी भी म्रत्यू होती है उसका सिर्व उत्तर में कर गुए जाए क्योंकि उत्तर को म्रत्यों की दिशा माना जाता है सोने के लिए वैसे उत्तर की दिशा बैठने के लिए बहुत अच्छी है ज्यान की दिशा है बैठना हो तो उत्तर की तरफ मूँ करके जरूर बैठने सोना हैं तो उत्तर की तरफ कभी भी सिर्मत करिए पस्चिन सोने या तो पूर्ण करिए या तक्षिन में तो आज से ही आप अपने बैट का पुजिशन बदर बोड़े आपके बैट का पुजिशन राई दर इस्थ और साथ और फिर आगे वो बोलते हैं कि सोते समय राइट नॉस्टल तो राइट नॉस्टल कम चले लेफ्ट ज़ादा चले सोते समय इसकी कोशिश करिए तो बारवट बोलते हैं कि नीद बहुत सुखी आई गी बने दियर दिन आई गी अच्छी नीद आई गी तो आप इसके लिए क्या करें सोते समय दो-तीन दिन च्छोड़िये और सो जाएं प्रयास को वो यह करतें कि थोड़े दिन आप करियास करें थोड़े दिन के बाद वो ऐंटोमेट्ब हो जाए खुछ करने की पड़ेगा तो ये छोटे-छोटे मैंने आपको बारा नियम बता दिया आगे बताओं या बंद मैंने बारे बता दिया ऐसे दो वजार है आपकी कितनी कर्दसी चिरे से मैं अभी बोलता हूँ यहाँ पर स्टॉप में कर देते हूँ क्योंकि ये नियम अगर आप शुरू करते हैं तो मुझे आगे के बताने में मजा है क्योंकि आगे के नियम इसके थोड़े कखिन है ये थोड़े सरल है आसान है इसलिए मैंने पहले बता दिया आप इतना शुरू कर दो तो तीन-चार महिने के बाद मुझे डॉक्टर साथ फोन कर दे है कि बराबर लोग कर रहे हैं तो फिर मैं आजाओंगा उसके आगे के कुछ पचास और नियम बताने के लिए फिर आप इंको शुरू कर दो फिर तीन-चार महिने बाद आजाओंगा सौनियम और बता जाओंगा बता दूँगा पूरे दो हजार मुझे छुपा के रखने में कोई इंट्रस नहीं लेकिन आप करें नहीं करते तो इसको लिखने में भी कोई मजा दे है आप इसको कल से ही शुरू कर दो और मेरा निवेदन्य की घर के छोटे बच्चों को बच्पन से ये संस्कार के रूप में डाल दे हैं तो उनकी जिंद्री तो सुखी हो जाओ पन से पर एक बाद मुझे याद आ रहा है और ज़रूरी मानतम इसलिए बता देगा बादमेट रिशी बोलते हैं कि भोजन को अगर सूरी का प्रकाश और पवन का इस्पर्ष नहीं हुआ इसको ध्यान से सुनिया भोजन को अगर सूरी का प्रकाश और पवन का इस्पर्ष नहीं हुआ तो उसे कभी भी नहीं खाना गोजल को सूरी का प्रटाश और पवन का इस्पर्श नहीं हुआ तो इसको कभी भी नहीं खाना वो जह है बहुत दिनों के सोचता रहा इसका मतलब क्या इसका मतलब यह है रैफ्रिज रेकर का खाना कभी नहीं खाना क्योंकि रैफ्रिज रेकर यह कैसी मशीन है जिस तो ना तोसूल का प्रकाश आता है ना पवन का इस परशुष फ्रिज में रखा हुआ खाना कभी उबत खाना तो आप बोलेगे करना क्या फ्रिज था पानी में नहीं किना फ्रिज का रखा हुआ खाना में नहीं खाना तो करना क्या कभाडी को बेच दो कभाड भिखे लिए थोड़ी है तो कभाडी भी यह घर में बहुत सारा कभाड इकठा कर रखा है आपने आप हिसाब कभी लगाओ मैंने एक दिन मुंबई में मुंबई में आपको से अगर कोई गया हो तो नैपेन सी रोड एला बहुत महिना एला आप तो लगनSalू आज कर वह एक इस्ट के फाक्वीर जमिल की भाड है तो मैं एगा और से ही एक व्य First की के घर में रुखा हुआ था नाकिन सी रोड apenas सब्सक्राइब है तो किया लेकित कि अब बोलते रहे तो इतना सुन्दर डाइनीं दीबूल इसको आप पबार बोलते हैं उनकी किसाब निकारों यह जो इस बाइस इस्वेर फिक्ता है तो इस बिज़ाएब को अगर और बड़ा हो हमाई पचास स्वेर फिक तो मांगे सोई स्वेयर फिट का, तो सोई स्वेयर फिट में आपने ये डाइनी के वुल रखा हुआ है, सत्रे हजार रुपा स्वेयर फिट का एरिया है, मैं पेल सी रोग, कितना एरिया आपने ब्लॉग किया हुआ है अपने जिरा सोचे? और रोज का, तो तुर्ट उसके दिमांग में आगे, मैंने कि मिकाल दो, तो बहिया आपने इथा है, ऐसे समझ गया, और मैंने समझाए कि ये गाइनी के वुल अच्छा नहीं है, खाना खाने के विल्यों, वो समझ में नहीं आ, मैंने समझाए कि ये कि ये स्वेयर फिट एरि जो एडिया घेर के बैठा हुआ है, इसको निकामा है, हम धर बनाते हैं, इस्पेस के लिए, और मन के तयार हुआ, तो इस्पेस कवर करना शूम करने चाथा, सोफार आके पटक दिया, धाइनी टेबल ले आए, फिर ड्रसिं टेबल ले आए, फिर जगे नहीं बचती, खाल इस्पेसियोस होता है, जूर्खों के बूर, घर बनाया, वहाँ चुट्टी नहीं बिता सकते, अब फाइव स्टार होटल चाहिए, चुट्टी बिता नहीं बिता नहीं, तो धर में ये जो कवार है, फ्रीज है, नाहीं के गुल है, इसको कम कर दो, तो जादा अच्छा है, वो बोलते हैं बहुत बहरी उदा, बागवट विशी, कि जो घर्टी इसका ध्यान रखे, सूर्य प्रकाश और कवन इस्पर्श हुआ है, वही खाना खाए, जिंदगी बर निरोगी रहे, एकी सुत्र में वो बोलते हैं, और हम ये करके देखें, जिनके घर में फ्रिज का नहीं है, वो बहुत सुखी है, निरोगी है, तो ये कुछ सूत्र मैंने बताएं, ये सूत्र का आप पालन करिए, आज से ही करें, और चलते चलते, दो तीन छोटे सूत्र और बता देखें, कि हमारा घर का सबसे महतुकून इस्थान है, बागवट विशी की कहने के अमसार, वो कहते हैं, धर का सबसे महतुकून इस्थान है, रसोई है, किचिन, क्यों ही वो ये कहते हैं, कि अगर आप इन सूत्रों का पालन करते हुए भी मिलोगी नहीं हो सकते, तो फिर आपको किचिन की मदद लगेगी, फिरोगी होटेगी, वैसे तो आप ये बारे तेरे सूत्र का पालन करेंगे, रोज आपके खतन हो जाएंगे, नहीं हुए तो रसोई की मदद लगेगी, तो रसोई में क्या है, तो वो कहते हैं, जो भी कुछ है, वो सब आउशबी है, मेडिसिन, जैसे धनिया है, जैसे नमक है, दाल चीनी है, मेडिका लाना है, हीन है, जीरा है, और वो ये कहते हैं कि इस ग्यान को लेनी के लिए, चरक के लेके उवे इस सूत्र पढ़ो, तो चरक सूत्र हैं कुछ छोटे छोटे, दो चार बता देता हूं जो आपके वो जीवन में काम आते हैं, कि अपने रसोल में 108 दवाएं हैं, ये बाद चरक रिशी ने काम आते हैं फिर एक दिन मैंने मेरी विसोई में हिसाब लगाना शोटिया, तो सच्र में 108 दवाएं हैं, साधरन से साधरन विसोई में 108 दवाएं हैं, और उसे गंभी रोग भी चीक हो जाएं, साधरन रोग तो चीक होते हैं, गंभी रोग भी चीक हैं, जैसे चरक के अनुसार अपने में तो सबसे अच्छी दुबाब है उसका नाम है दाल चीनी सबसे अच्छी वैसे कि वो कहते हैं सब दुबाएं अच्छी कोई खराब नहीं है लेकिन अब कमपलीजन करेंगे तो सबसे अच्छी दालचीनी और चरदमिश हिए अबसार दालचीनी अंकेरे अगेले दालचीनी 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 अगेले दालचीन तो वो बोलते हैं कि पाउडर बना लो उसका, पाउडर बना के लेने का है, और वो बोलते हैं कि दाइचीनी अकेले कभी भी नहीं खाना, नहीं तो शरीर को इसकी आदत पढ़ जाते हैं, अकेले कभी भी नहीं खाना, ऐसे जैसे दाइचीनी का पाउडर बनाया और हमने लेन शुरू गंदिया पानी के साथ, तो वो बोलते हैं कि इसकी आदत पर जाए भी फिर शरी रोज मांगेगा दाइची नी दाइची, तो वो कहते हैं कि यह उशदी है, शरहाव नहीं है, व्यसन नहीं है, तो इसकी आदत ना पड़े कभी भी शरी को, जितनी जरूरत है उतना उ कि आपने जोँच जेन होंगे तो शहरद उप्लोग में कर सकते हैं 치क यह ने गुर बोला, और जो जैन नहीं है, वो शहरद उप्लक सकते हैं, तो उनको शहरद बोला, तो या तो शहरद बिलाना, नहीं तो बुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदु तो यह एक दवा है, दाल चीनी बुड़ के साथ, इससे 48 रोग ठीक हो जाएंगे, पेट के सब रोग ठीक होंगे, खाली पेट लेंगे, सुबह बात और कफ लेंगे, पेट वाले खाली पेट कभी भी मिल लेंगे, मुराज कोई लेंगे, आपके अगल घृत्मों का गर्द है जिसको संदी बात देते हैं, इसके दो हिस्से, रुमेटिल अर्थराइटिस, और स्क्यों अर्थराइटिस, दोनों ठीक होते हैं, नीद अच्छी नहीं आदी, अनित्रा की समस्या है, यू भी इस से चीक होती हैं, आपको मन में हमेशा अशांती रहती है, चुड़- कि आपको पेट में जलन होती है जहां एक भी भी मैती दाना नहीं खाना नहीं दोर जारा हो आपको अगर ये पित छोड़कर बात और कफ है बर्पूर मैती दाने का नियम बताते हैं कि राग को दो चमच मैती दाना एक लास पानी में डाल दीजे सुबर उटकर पानी को सबसे अच्छे परिणाम है अगर किसी को भी डाल दीजे आप इसको मैती दाना देना शुरू कर दो तीन चार मेंने के बाद इंसलीन की ज़रूर्यक नहीं पड़ो दूसरे सबसे अच्छे रिजल्ट हैं इसके कंडे का दर्द, कमर का दर्द, गुटने का दर्द, पाउं क दर्द, दर्द, उसमें बहुत अच्छे परिणा मेती दाने के तीसरा भूख नहीं लगना, पेट साफ नहीं होना, उसमें भी बहुत अच्छे परिणा मेती दाने के तीसरा भूख नहीं लगना, पेट साफ नहीं होना, उसमें भी बहुत अच्छे परिणा मेती दाने के जैसे हमारा Menzies Cycle है, उससे जुड़ी हुई जितनी बीमारिया है, समय से नहीं आता है, तो देख चलता है, रक्तुकबा ज़ादा होता है, या बिल्कुल नहीं होता है, पेट में बहुत गज़ता है, चिल-चिल हो जाता है, Manopaus period आया है, Fleshyes होते हैं, वो सभी समय की सबसे अ इसको अभी देखा को योग करके, यूट्रस डिस्प्रेस्निक, गर्भाशे अपने इस्थान से हड़ गया, ऐसा कई बार बता, और उन माताओं को ज़रूर होता है, जिनकर सिजेरियन ओपरेशन हो गया, तो गर्भाशे हड़ गया तो ज्यादा तर बक्तर बोलते हैं कि इसक कर, उसकी सबसे अच्छी दवा यही है, मैंथी बादाओं, अब मुझे समझ में आया, बचकर से मैं देखता हूँ, कि मेरे घर में और मेरे आसपास में जितनी भी माताओं को बच्चे होते थे, तो मेरी दादी मा सबको मैंथी के लगडू देखे आते, अपने घर में बना इसलिए इस देश में गाओं गाओं में ये जानकारी रोगों को थी, बाद में वो कम हो गई जानकारी और इसके बाद हम दुखी हो गए, ये जानकारी फिर वापस लाईए अपनी पड़िवारी, मैंथी दानी का उपने उप बढ़ाई है, बात और कफ वाले को इसको करा बाद में कभी में गए, एक दिन में दो चमच से जादा ने, सूखा महकी दाना दो चमच, एक चमच भी ले सकते हैं, शुरू में क्योंकि तीखा है कड़गा है, खाने में तक भीखाई है, तो शुरू में ऐक ही चमच ले लिजए, फिर आद़ पढ़ जाए तो पढ़ दो से उपर मत परे जाए रख्ट के जितने भी दूशन हैं उनकी सबसे अच्छी दवा है ये मैं की तरह आए जिनको ऐसे निटी चोड़कर जो कुछ भी है उनकी बात होने जाए कफ और पित उसली बात और कफ अगर रख्ट के दूशन है रख्ट के कई विमानिया है जैसे रख्ट में कोई गंदगी है तो वह आपको चर्व रोख के लुट में बिखने तो अचालोग आजाएंगे पोड़े होना पूंसी होना पिंपल्स होना वहां से होना वहां से हो गए तो काला काला हो जाना ये सब गर्त की तकलीफ है इसकी सबसे अच्छी दवाह है मेंतिका दालिए और कई बहनों को समय शुरू होने पर भी मेंसी शुरू नहीं होता अगर उनका उम्र आ गया लेकिन नहीं हो रहा है सबसे अच्छी दवाह है में रिकिता दालिए बहुत अच्छा आप उसको घर में जरूर लखें और इसके माई करें तीसरी दवाह के बारे में वो बोलते हैं बाग चरक रिश्यू कि अपने रसोई में हैं और बहुत अच्छी है उसका लामे चूना चूना ये तो पाल में लगा के खाते हैं न चूना वो इतुना ये अ के जरूफर के अधर किसी को जॉन्देश हो गया है ये आध़ आतब में जोड़त जीजिएक अज़किकी में न चुंड़कित हैं व्यूहतने ये पना मिलाके दो नहीं को चूने का पानी दही में अमीलाके तुलादिए लसे में छना है और सबसे अच्छा है गरleyे प्रिसम कि मैंने चूने का परगाम देखा है जिसके सभी केसिस में बहुत अश्य और लीवर्स लोसिस जैसी गंभीर बीमारी में यह चूना अजबूद काम का कभी भी आप अप्योग करते हैं और यह गंभीर बीमारी जो अक्सर हमें होती है यह जो आपके बुटने दर्व करते हैं चूने का पानी को हो जो माता हूं कि उमर पैशालीस वर्ष हो गही है मैंनो प्रॉस्प्रिय शुग हो गया है सब को जो चूने का पानी के अलुद काम क बच्चे हैं छोटे हैं उचा ही नहीं बढ़ रही है आप बहुत परिशान है कि फूप खिलाते हैं फिलाते हैं फिर भी लंबाई नहीं बढ़ती है चूने का पानी देने लोगों अदमुद लंबाई बढ़ा है कितने उमर पर 21 साल और यह चूने का पानी क्या क्या काम कर हाट-का-कता,पान पर जितना चूना एक बार में लगा के खाते हैं वो लरबब एक ग्राम होता है,उतना ही खाना एक पर दूसरे दिनुतीर बचल लोस्ट felu in you अगर माताओं को और बहनों को ट्यूमर हो गया ब्रेस्ट ट्यूमर जो बिनाई है नहीं जाते हैं बिनाई होते हैं 90% ट्यूमर बिनाई होते हैं तो इसकी सबसे जादा ताकत यसी चूने में बहुत काम आता है इसलिए मेरी सब को दिनके आप चूना खाएए तंबापू मत खाएए तंबापू छोड़ते चूना खाएए कोई ऐसे चोटे बच्चे है और बड़े लोग हैं इनको अकसर होग फटते रहते हैं दाल पढ़ जाते हैं सर्दियों में तो दोतर अफने साजाती हैं उनको चूना खाएए बहुत सारे घरों ने ऐसे नहीं देखा पाउं में चीरों पर जाते हैं प्रेडियाओं बच जाती और उनको चूना खाते हैं शरीद पर सफे सफे डाल हो जाते हैं लिव को दरबां उनको चूना खाएए हजबी तूट रही है, दौक्टर ने तो प्लास्टर बांग दिया, अब इसको वापस जोर ना है, तो चुन है किलोगे, बहुत अच्छा है तो, पचास से ज़्यादा बीमारियों में उप्योगे है, ऐसे अपने घर में नमक है, नमक, बहुत अच्छी दवा है, बानवट र जिनको ब्लेट प्रेशर उचा है, उनको चरक रिशी बोलते हैं, समुद्र इस्नान करना, अब आप गुलेगे, धम तरी में समुद्र कहां से आए, तुम्हें बताता है, पानी जो नहाने के लिए है, उसमें नमक बिला गो, समुद्र कहा रग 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 रहे, नमक के पानी साबू मत लगा, पंद्रह बिस दिन सता तक आप में नमक पानी से इस्काम किया, सोल के दिन ब्रेट प्रेशर चेक करना, नौर्मन मिले और जिनको ब्रेट प्रेशर लो है, उनके लिए है कि नमक पानी में मिला के पिऊ, लेकिन नमक बॉन सा, ये वादा नमक नहीं आयोग आयोगी नमक में दो केमिकल हैं, जो बहुत ही खराब है, एक का नाम है कोटेशियम आयोगेट और दूसरा है ऐल्ली मिलियम सिली के, ये दोनों ही केमिकल शरी में जाले के नकुन सकता लागते हैं, इसलिए गुला के सभी देशों नमक बंद हैं, भारत को छोगते हैं, फ्र आखाने चालो, हमने इसके खिलाफ केस किया, बंबई हाई पोट में और वो केस पर हाई कोट ने इसके दिया, और सरकार इसको पूरे देश में तंब सरी नहीं कर ताफा है।म ऑलिए, अगर हम हार गए तो सरकार करें दिल और उसलिए भनाएं, हंने जो केस किया है वोगते देशों के बाद भी बताया, कोड़ कोड़ की 20 से जादा देश हैं जहां पर आयोगी युट नमक पर पावंदी है, वहां के वैज्ञानिक जो कह रहे हैं, वो हमें सुनना चोलेगा, तो कोड़ ने का ठीक है, तो वहां भी बहुत सारी रिकोर्स हमें कोड़ में डाली, तो को आयोगी युट नमक आप ना खाएं तो भी चलेगा, सादा भूमन भी खा सकते हैं, विलेशी रिज्ञानिकों का कहना है, कि आयोगी युट नमक से नकुन सकता बहुत जादा पढ़ती है, बेगमार देश में तो इतनी बुरी हालत हो गई है, 20 सालों ने आयोगी युट न कैश प्राइस है, एक बच्चा है, दूसरा कर दो तो एक लाक युट उलर, उन देशों ने ये समस्या आ गई है, भारत में सरकार का ये अभिकारी मुझे बोलता कि राजी भई हमने भी इसी समस्या का समाधान करने के लिए लाए रहे है, क्योंकि भारत में जरूरस से हो जाएगी, ये भारत सरकार का चिंता है, ऐसा सरकार सोचते है, तो आप मत करिए इस काम, मेरी मानिता में जन संख्या कम करने की कोई जरूरत अपने को नहीं है, अपने को जन संख्या कम करने की जरूरत नहीं है, संसादनों का भटवारा ठीक होना चाहिए, इसकी जरूरत जनसंख्या आपने बहुत ज्यादा नहीं, पर स्कुर किलो लूटर के हिसाब से अगर आप कैल्कुलेशन करीगे, तो सबसे ज्यादा जनसंख्या है जापान की, उनको चाहिए कम, क्योंकि उनके पास एडिया तो है नहीं, बहुत ज्यादा लोग हैं, उसके बाद है भारत में अभी संसाध्नों का बटवारत ज्यादा नहीं है, संसाध्न, कुछ लोगों के पास तो इतने हैं, कि उनको पता नहीं क्या करें, और कुछ के पास कुछ भी नहीं है, वो भूखे मर जाएं, ऐसा देश है भारत, ये ठीक करने की ज़िए, तो आप नमक खाओ, बि अख्री बात, कि आपके रस्वाई में कुछ समझियां भी हैं, जो बहुत अच्छी दमाएं, चरक बोलते हैं, कि जो समझियों में छिलिका, उपर का, जितना अच्छा है, वो मेडिसिन उतनी अच्छी है, जैसे लौकी, दूधी, बहुत अच्छी है, बहुत ये अच्छी किसी को भी हिर्डे की तक्रीफ है, लौकी का रस्वाई में, बहुत अच्छा है, आप तो भी भी करके देखो, रामबे बाबा ने तीन लाख लोगों को लौकी का रस्वाई पिलाके, फिर्वाई घाथ से बचा है, लौकी हर गाउन में मिलती है, आसनी से अच्छी है, किसी को भी तक्रीफ है, रक्त अल्पता, मेंती और कालों भरपूर खाई है, गाजर भरपूर खाई है, रस पीजिए अनार का, भरपूर रस पीजिए, तो सब्जियां भी हैं और मसाले भी हैं, जो होशगी है, अब इस निशह में अगर आपको और ज्यादा जानना हो, आपको जादा देख कर नहीं सुना सकता, क्योंकि अब मुझे गूसरे व्याक्षान के लिए जाना है, लेकिन एक छोटी सी व्यवस्ता जरूर में करके लाए, इस विशह को हमने कुछ किताबे बनेगा, पुस्तक, वो यहां पर लाई है, आप उने ले सकते हैं, मैंने जित दूसरी एक पुस्तक है, जो मैं बार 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 बोल रहा हूं ना, बादबट्ट ने ऐसा कहा, बादबट्ट ने ऐसा कहा, बादबट्ट ने ऐसा कहा, तो बादबट्टे के सुत्रों को सरब भाशा में लिखा है, उस पुस्तक का नाम है, स्वावलंगी अहिंसांत्मक चि उसका नाम ही पंच गर्वे चिकत्सा गाइ और गाई के नजबीक में क्या खैन LAUR km सहरे और एक है सॉर्णतरी चिकत्सा मुने इस्किम के जित्phony Бिशी है वो कैसे छीख हो सकते हैं वो है सौनले चिकित्सा फिर एक है स्वदेशी चिकित्सा ऐसी छुट्टों की पांच्छे किताब में है उनमें यह जानकारी है तुम्हें दे रहा है और ज्यादा भी है आप ले सकते हैं और इसी विश्यों पर सीडी बनाई है चानीज गंटे के वो आप ले सकते हैं बार बार सुन सकते हैं दूसरों को सुना सकते हैं फुष्टब और सीडी पर मेरा कॉपी रइब नहीं है सब को कॉपी कर ले कर रहे हैं कुँיम मैं मानता हूं भ्यान पर किसी का अभिकार नहीं है मैंने कहीं से भ्यान गिया आपको दिया अब आभ αυτό मैंने सिदी की कौपी बना बना के आप देगो फुस्तपों की कौपी बना बना के देगो तो ये बात भरधर अगर पहुंग जाये तो हमारे खान पान और हमारे रीट मेरार में ही स्वास्त और चिकिट सा जुड़ जाये तो लापों करोनों रुपए का खर्च बच जाए। और आप सुखी हो जाए। और देश सुखी हो जाए। कि विधिन कुछिर समाना करना है तो बीड़ू कुछिर तर्यवाई कि ये बहुत बहुत तन्यवाई एदि कहां दर बाली प्रस्वत काल बहेगा अगर कोई भी बाई मैंने कोई भी प्रस्ने करना चाहे है तो फूसागी योगा अप्राना या आयोदी दाईयों से टीप हो सकती है ब्राम नेगा जी ऐसा बोलते हैं और उन्होंने कई वरीदों पर उसके परिक्शन किये हैं वेव सौर कैंसर पर उसके कुछ रिजर्ड वो बोलते हैं कि आए ही मैंने अभी वो देखे नहीं अगर मैं देखू तो उसके वारे मैं कह सकता है लेकिन मेरी क्यान का देम है कुछ बैदे ऐसे हैं इस देश में जो कैंसर की आज़े एक शिकित्सा करते हैं और उनकी शिकित्सा में मैंने लोगों को लाब लेके हुए देखा है ऐसे एक वैद्ध हें हारडी के पूना में रहते हैं सिर्फ कैंसर की ही शिकित्सा करते हैं और 80 साल के हैं बहुत सखी कावस देखे तक है ऐसे हो सकता है और भी देश में बहुत सहय जाते हैं कि अभी हाल में दो चैनल पर गांडीजी के समंद में जो दिखाया गया उसमें बिल्कुल की सच्चा इडिया है होता जाए कि इस देश में एक ऐसा बन गया है कि गांडीजी को गांडीदो तो प्रचार भख नोता है तो तो तीवी चैनल वाले और उनका बोलने वाले गांडीजी के बारे में कुछ भी उजलोल बग देते हैं और प्रचार का जलिया वो बन जाते हैं उसमें बिल्कुल की सच्चा इडिया है इसलिए कि मैं गांडीजी के आश्रम में यहां हूँ अभी में रहता हूँ गांडीजी से समझने जितने भी दस्तावेज हैं वो सब आश्रम में हैं मैंने बार बार उनको पढ़ा है देखा है और तीवी चैनल उपर जो कहा गया उसमें कोई ग्रंच मार्कों की सच्चा इडिया है इसलिए गांडीजी के बारे में कई बार कुछ बातें आएं तो आप आसानी से उनको पुछ निकार मत करें अभी हाल में भेहत खराप बात गांडीजी के बारे में आई कि पचास साल की उमर में उनको किसी से प्यार होगा गानवी जी नी अपनी लिखी हुई किताब अगर आप पढ़नें जिसका नाम है My Experiment विट्रो थी मेरे सब्ति के प्रयोप तो उन्होंने बोला है कि मेरी जिन्तिकी के पैंटीसवे साल में मैंने ब्रह्मुचरे धारण कर लिया और मेरी पत्नी ने मेरे साथ ब्रह्मुचरे धारण कर लिया और उसके बाद हम दोनों भाई वहन की करे से रहे पैंटीसवे साल में कांदी जी की मरत्यों हुई ड़ब उसके पचास साल के आस्पा 35 साल से जो आदमी ब्रह्मुचर धारण करिये वो 50 साल की उमर में जाके ऐसा फिसन जाए ये तो कहीं दिखाई रिजेता जिस ब्लैक्टी ने ये कहा उनका ये कहना है कि मेरी किताब देखे जिसमें हमाने ये मिली मार तो हमको किताब बेचनी है और वो किताब बेचनी के लिए इस तरह की मुल ये मुल बातें उसमें चाथते रहे क्या ब्लैक्टी दूब की चाहे के देखे अच्छी होती है और ये बात सही है अगर आपको चाहे ही पीई है जहूर पीजे एक दूब मच बादे बिना धूब की चाहे पीजे और बिना धूब की चाहे वो वाली पीजे जो पत्ते वाली होती है एक होती है लीव पी और एक होती है टी डस ये जो टी डस है न चूरा वाला ये चाहे नहीं है वो जो पत्ते वाली है वो चाहे तो पत्ते वाली चाय में बीटा केरोटिन है और बीटा केरोटिन हिर्डे के लिए बहुत अच्छी आउशदी के उत्में काम करता है क्योंकि यही विटेमिन A बनाता है और हिर्डे के बहुत जादा उलगाता है और यह जो पत्ते वाली चाय है इसमें तीन केमिकल हैं जो एंटी आक्सिदेंट की तरह से पाम करें और एंटी आक्सिदेंट केमिकल अगर आपके रख्त में हैं तो आपको हिलेल हर भी कम होगा और बुड़ापा भी जन्दी में आएगा और जीवन के सारे अपने वाल अपके पाम करेंगे लेकिन चाय पत्ते वाली हो बिना दूर्टी हो वही अच्छी लेकिन उसमें शक्कर नहीं होनी चाहिए ये बात ध्यान दीचे चाय में शक्कर मिलते ही तक्लीप होती है चाय में हुए अहां चैसा है अगर आपको पित्त की तक्लीफ नहीं है ये बाद ध्यान से सुन लेज़े पिक्त की तकलीफ नहीं है तो कोई नुकसान नहीं है अगर पिक्त प्रकर्दी आपकी है तो जबूरस से ज़्यादा पानी आपको तकलीफ कर देगा हाइड्रोसिन हो सकता है हर्ण नहीं हो सकता है अपंडेस आइठिस की तकलीफ आ सकते है इसलिए ध्यान रखिए फिर तो वाले लिमट की पानी पिए कम ही ना पिए ज़्यादा विमी पिए बहत और कांब वालों को पोई तकलीफ में कांब ने जितना पानी पिया है उतना अच्छा माने जिनको मोटा पा जादा है वो पानी जादा ही कुई उनके लिए बहुत हुच्छा है जूज मड़ा दुट्टा क्रम उनटने पर कौन कोई से जिफ्ट वहा होता है हाँ इस पर मेरा पूरा एक तीम घंटे का व्यक्षान लेता है विरोधी और विपरीद चीज़ें खाने का हमारे आयोधेल में बहुत मनाई है दो विरुत दबस्तों कभी साथ में नहीं खाना और विरुत दबस्तों के साथ विपरीद क्रम में नहीं खाना अगर विप्रीद क्रम्ने और विरुद बस्तुमें आप खाईए तो सबसे ज़्यादा चर्व रोग आई हो चर्व रोग अगर जैसे दूद आपको पीने लगें जूर शाम को पीने लगें तो आपको जरूर चर्व रोग आई हो वाइट स्कॉड्स हो सकते हैं , लिपो दर्मा हो सकता है, ऀचियों से सो सकती है, सुराख की आपको उनी पेशEnt को जो विप्रीद खाना खाती है, क्लोग दहर और विप्रीद समय में रखते है तो जब जिसका समय है, उसी समय आपको बच्चों कि आगका चश्मा छटाने यहूं को तो जुते हैं, अगर आप उनकी आखका छश्मा हटाना चाहते हैं तो बच्चों को गॉझ्टा और सेर्ट घुर गजर घु अंग आजबंगा तो उसको कजिस विं तो délal घु जीए उसके दैते हैं और सेर्ट dieta D पीप ग़िंए मसे खिला हिये, तो चोटे बच्चों के चश्मे बहुत आघाम से उतर जाए कुछ-कुछ बच्चों ke तीन से चार महील पमिnए में उतर जाते ह Witnesses पुछ एसे तिनिजर में उतर जाते है लेकिन उतर झाए आपने खाये वी सुबर पाणी फिर मेटी का पाणी फिर मेटी काए यह प्रोटि जूने का पनी हं आप इसी कैसे का ऊड़्य बिछ मैं को यही पर किशलों बीच में समय कानी जैसलों कि इसके आदे गेंटे 40 मिनफ डाप नाश्टा कर सकते ह। उसके आदे गेंगे मेदी का पानी ले सकते ह। वीच में नाश्टा कर सकते ह। आप मरिशता कर सकते हैं । है 3 साल भी बच्छी कि हाईए नहीं वड़ देू है उसे चुना कितना वा किसी ऐया? दही में मिलाके दीजे, लस्ती में मिलाके दीजे, डंवें के रस में मिलाके दीजे, नहीं तो साधा पाही के लागा शिर्में डंडर कैमके एतो बहुत अच्छी दवाह है नीबू का रस और गुर्भ दोनों मिलाई नहीं तो नीबू के रस में शहर्द मिलाई और इसको बाल में लगाई और एक एंटे लगा नहीं दीजे फिर उसके बाद बाल को भोली उसे शैंपू मत लगाई दो रखी उपार में निकल जाए घुठका का चलन से कई रोगोने के समावना इसे कैसे रोगना है तो उन लोगों को अदरक खिलाए नहीं तो स्नूट खिलाए जेनल लोग सौट खाते दो स्नूट तो जो सौट क्यादा खाई गे वो अपने आप घुठका चोड़ें और अदरक खाई देट तो भी घुठका तो जिनको गुटका खाने की आदत हैं उनके लिए आपके लिए छोटे-छोटे अध्रक के पुपड़े काटिए दूप में सुखा लेजे और उनको दीजिए जब भी गुटका खाने का दिल करें वो गुटके का एक मूमें यह जो अध्रक का पुपड़ा रखें और उसको चूशते रहें दिन बर को खतम नहीं होगा रात भी खतम नहीं होगा दो तीन दिन में लगाता करें ने चौते दिन से यादी नहीं आई दुटका खाने के पल्स पोलियों अगया कि बारे नाती जल चाए इसकी बहुत जरूरत नहीं है हमने बहुत ओवर्लोज दिया हमारे बच्चों को पहले आया था कि एक पुराद देंगे अब पता चलता है दग्दस पुराद को देंगे और कई बच्चे विचारी बढ़ रहे हैं इस पल्स पोलियों की पुराद को इसलिए मेरी विंत्य है कि ज़्यादा इसको ओवर्लोज मत होने दिजे और वैसे भगवान लेकिन दुनिया के दूसरे देशों में यह सब वैक्सिनेशन बंदो चुका है भारत में चालो है अमेरिका में बंद है यूरोप के देशों में बंद है भारत में चालो है क्योंकि उन्टों भारत के बच्चों से कोई ऐसा लगाद नहीं है जो अपने बच्चों से तो यह वेक्सिनेशन तो बहुत लिख खराग है, इसमें आप मत जाएंगे, जरू रखते हैं, वेपिटाइटिस भीका भी जरूर रखते हैं, ये किसी को वेक्सिनेशन देगे, शरीर का प्रतिरक्षा सस्तंत जो है ना, उसको छीक रहे, वो अगर छीक है, तो दुनिया में सब छीक का आए, दुपहर का समय मट्चे का आए, रात का समय दूद का, दूद सुझा लगती जी, मट्चा रात को मत पीजे, जूद शाम को मत पीजे, बच्चों के लिए भी है, बढ़ो के लिए, दूद, अगर आप दूद पीना चाहते हैं, दिन धर में, तो इसकी मात्रा तह हो और अगर कुछ भी निकरते, साधारा, सुवए, शान, आराम की जिंदिती है, तो कभी भी 200, सवा, 200 mm से ज़ादा दूब मत कीज़ें। चोटे बच्चों को उमर कितनी ही? माहिजे साल के अंदर की उमर है, तो जादा से जादा उनको 100-77 mm और एक साल से तीन साल के बीच की उमर है, तो 200 mm बच्चों को 8-10 साल के बच्चों को 200-300 बीच में चलेगा, लेकिन एक उम्र बढ़ने के बाद सिर्जवरत उत्मी नहीं है, 15-16 साल के बाद उत्मी जवरत नहीं है, तो उसकी मात्रा चाहें तो कम कर सकते। बच्चे लोग मिर्च नहीं खाते हो तो क्या चाहें? शताती का सबसे बड़ा गोड़ा एक्स लिखत कमलेज यह है, विष्णी प्रवाज को रमने आखके पुस्तर दिए, हाँ मुने पढ़ी है, और बहुत अच्छी कितार, आपको मिले तो हम भी पढ़ी है, क्योंकि उसमें उन्होंने इतनी लॉजिकल बाते कहीं है, जिनको करने के बाद में तीन प्रोफेसर से मिल चुका हूँ, जो मेडिकल कालेज प्रेख्स के उसको लेके जाती थी। कुछ केस अभी भी पैंडी है, कुछ का फ्रसला आजा है, कुछ अभी भी पैंडी है। मुझे एक जानकरी तो छूड गई आपको बताने के लिए, वो चरग सहिता की नहीं है, सुशुरूप की भी नहीं है, परिक्षन करवाया, तो पता चला कि वो इतने खराब हैं, उसमें इतने केमिकल हैं, जिनकी आपको पल्प नहीं वहीं जी है। और ये बिपाबन तेल ज्यादा बड़ा कारण हैं, घिर्देधाद के लिए। आपके सामने ये कैलाश्टोनी जी हैं। इनको कॉलस्वाल बहुत पढ़ गया था। और जो खराब कॉलस्वाल है ना, ये इंडियान और एविए ये बहुत पढ़ गया था। इन्होंने एक ही परिवर्तम किया अपने जिन्दिगीन, बिपाबन तेल खाना इन्होंने बग पर गया। शुद्ध तेल खाना शुरू किया। अब उसके बाद इन्होंने लिटिल प्रोफाइल चेक कर आया। तो इनका जो खराब कॉलस्वाल था वो कम हो गया। और जो अच्छा कॉलस्वाल था वो भढ़ गया। यह जो इनके यह परणाम आया, वो भारत में सेटरों लोग भी यही बात करते। वोई कहते कि जब से बिपाबन तेल खाना उन्होंने छोड़ा, उनका तक्नीश पहले से कम हो गया। तो आप शुद तेल खाईए। दिपाबन तेल मत लाइए, शुद तेल खाईए। तो आप ओलेगे जी, धमतरी में शुद तेल का मिलेगा, तो तेजी घानी एक लगा दीजे। इन लोगों ने कहिए एक तेल हड़ी शुद तेल करनी जा रही, कि आपको ये सोनीजी और रखन साथ के सयोग से शुद तेल अभी मिल जाएगे। दमतरी में आप शुद तेल कोई कभी नहीं आने लागी होए। आप हमेशा ये याद रखिये, तेल कोई भी खाईए। दिपा बन भीको नहीं, शुद भी तेल खाईए। और जादा अच्छा तेल जो खाने को है, मिनफली का है, तिल का है, और हमारे घरों में कई बार इस्तेमाल होता है सर्सों का, ये तीन को छोड़कर चौथा कोई तेल बत आई, सोयामीन का तेल को गलती से निमत है, सूरत मुखी का तेल कभी निमत खाईए। क्योंकि सोयामीन और सूरत मुखी का तेल मनुख्य के खाने के लिए नहीं है, दोनों ही तेल का वो लाइस्टिक काई है, जिस पर वो पच्छने की क्रिया शुरू होती है, वो मनुख्य शरील से उंचा है, हमारे शरील का नौर्मल तो बाड़े तंप्रेचर है, वो 37 ग्री सेंटिग्रेट है, सोयामीन तेल और ये जो सूरत मुख्य का तेल है, इसको डाइजेस्ट होने के लिए 40 दिग्री, 42 दिग्री लगता है, उतना तंप्रेचर शहीर में कभी दिग्री होता, बीमार होने को छोड़ता, तो इसलिए सोयामीन अच्छा तेल नहीं, आपके सुयावीन का तो दिको जी आपके पनिर शुछेयर मनुख्यों करी मनुख्यरी describes होने को तो रहोता है वो डालन का तो भर्मान की पूझा में तो अगा है? जो अरेर की दाल लगते हैं एस अब थे सोयाधीन दाल कोंगी वहीं है कि भृषिं दाल ऐसाब से नहीं हैं अब चekingरे हिसाब से द Hmm da पनीर सुराविंस का मत खाएंगी के जरूर क्षै खार बहुत अच्छा प्रशन है यह पहले आप अच्छा क्षा खानाई के बीस फिर पहले पानी को सकते हैं बीस किनक कर, कितना भी चाहें उतना पानी दिसके, गेहू के साथ चले को मिला के खाये, सोयविन की बिल्कुरी ज़रुदत, चना और गेहू बेस्ट कॉंबिनेशन, किशी दो मत खाये, उस सोयविन को पचाने के लिए जो शरीर में लगता है ना इंजाइन, वो है नहीं हमान वो सिर्फ सुवर के शरीर है, मनुश्य में है ही नहीं है, तो खाने सुवर फाइवार नीं पचेगा है नहीं, बेकार बेस्ट जानवर, चना खाये, घोड़ा, घोड़ा चना खाता है, और दुनिया की सबसे बड़ी ताकत घोड़े भी पानी जाती है, और हर ताकत को आप चना खाये ना, बल्कु रुड़े, लिर्शी चना खाये, बजन बढ़ने के तुट्या हो, अप अगर बजन बढ़ाना चाहते हैं इस उम्मर में भी, तो उसका सबसे सरव उपाय है, धरी और केका खाये साथ ने, चना और गुर खाये साथ ने, और मुझवली के दाने अगर खाये, ये तीन चीजें आपको दाइबना शामिल करिये, आपका वजन चार से पांच मही में एक खिलो बढ़ जाएगा, ने में खुट सकते हैं, और जागा बढ़ाना है, तो दो-तिन सार यही खाते रहे हैं, और को इस प्रश्म होता है, जी, हाँ हाँ, आपके एक कुछा था इसी तरह का मुझे यान आगया, अगर मालीजब दिट्टी की थक्लीफ है, और वाट की थक्लीफ है, तो आप क्या करें, तो आप ये मत लिजिए, दालचीनी भी मत लिजे, ये भी मत लिजे, चूने का पामी भी मत लिजे, आपको वे तीसरी आउशर भी बताते जिनको पिक और बात दोनों एक साथ हैं, उनकी सबसे अच्छी दवा है त्रिफला चूर लीजिए, त्रिफला चूर में आमला, हरडे और बहेरा, ये तीन दवाए हैं, ये आप लीजिए, मात्रा कितनी एक चमच, एक चमच त्रिफला चूर और एक चमच शहर, शहर ने ले स तो एक चम्मच गुड़ एक चम्मच गुड़ एक चम्मच सिफला जूँ दोनों को मिलाईए हल्के गरम पानी में कब भलके मिलाके उसको चाय की तरह से चुछ की लेते हुए पीजी सुगर भी सकते हैं तो बहुत अच्छा परिणाम है रात को पिएंगे कम परिणाम है लेक मात्रा रखें एक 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 अनुपाद आदा किलो आउने का चुमत आदा किलो हर्डे का आदा किलो वहेडे का तीनों मात्रा बराब अच्छा जी तो बिना केमिकल का भी मिलता है आपको चाहिए तो हम दिल्वा देंगे आपको बिना केमिकल का गुल चाहिए तो यही मिलता है दंतरी है बिना केमिकल का गुल जो है न थोड़ा काला काला सा होता और जो जाड़ा केमिकल वाला वो एक दम सफेद और पीला होता तो पीला और सफेद गुल छोड़के काला वाला चाहिए तो हम दिल्वा दिल्वा जितना चाहिए उत्ता में जाए, कमी नहीं है अच्छा देखने वाली हर चीत अच्छी नहीं होती है आपको वालू में कई बार कुछ बहने बहुत बोरी दिखती है लेकिन जब उनकी नबस देखते हैं तो पता चला कि है एनीलिया की शिकार है हाँ रत तल पता है तो रत की कमी आने से जो पीलापन है वो हमां गोरापन दिखाई गया तो उसमें धोखा हो जाए तो गुर्ण बहुत पीला है तो अच्छा नहीं है जी धन्यवाण अभी आगे भी कोई प्रश्णों तो आप पत्र लिखके कभी भी फूच सकते हैं इंका इत प्रश्ण है ऑज़िया और बहुत इमर्जल से है तो लोजल के तुरण बाग अबलता होऊ गर्म पाने उधोका निस पत्ले कुझान मुंदान के साश्भ और गपिचोल से होग निलंवागमिक कुझाबोगन? आशाया आपके प्रिश्णों दोक्तर मिलगें आओगें और आपको सब्सक्राइब कोगे अंत में लक्ष्मा निंज्याओ को पुला अमत्रित कर रहा हूं तो आपके प्रिश्ण करेंगे रन्यवाई रन्यवाई आजमी राक्साद अजादी बचाओ अंगोला में धिनस्वराय अध्यान की धम्त्री इक्षी अभाल व्यक्त करते हैं मांगे श्री गाढ़ी दिच्छी जी जो की धिनस्वराय अध्यान प्रणेता है कि आपने एक बाद और धम्त्री पढ़ार करके और आज का जो यह नया विशय था उस पर गाठ्याम दे करके इसके प्रणेता वो उसका लाब दिया हम आभाली हैं हाँ उपस्तित समस्त रबुद जनों के विशेश रूप से नगर में सत्री जो महिला संगठन है उनके जिनोंने बहुत अच्छी उपस्तिती प्रण कर इस कार्ण को सार्थक किया और सभी ग्रामान इनागी कोंगें जिनोंने यहां पर उपस्तिती प्रण करे साहर जन को सार्थक किया हमा भाली है अगरने से मुखिला की साहूर जो हमसे शेक्षा वर्मा जो प्रण करें शिकाई के अभ्यक्षिन कि आपने भी अपना बहुत बुद्धी समय देता पर और हमारे कारेक्रम की सफल का में हमा भाली है समस्त पत्रकार्वित्रों के जिनोंने सुचना और प्रकाशन के मार्ण से जन जन तके आज के सायक्रम की फुथना दी और यह सफल आयोगें ऐसे प्रद्यक्ष और प्रद्यक्ष सायोग से संपन्व हुआ है सब्सक्राइब करते हैं मंगल भावन प्रबंधन के हम आभाजी हैं और यवस्ताओं में सहयोग प्रकाओं के हम आभाजी है पुना तौन को जन्यवाद से टायक्रम अगनी समात पतारव जैसी के सुचनाय दी गई है कि राजीर दीजा एक और व्याक्षान राम कथा पराधारिक ग्राम अरजुनी में इसके बाद अभी दारंब होगा अब से लगवा सादे जिनके बाद